Hello students, welcome to great geniuses. तो आज हम शुरू करने जा रहे हैं हमारे प्लस टू के फर्स्ट चैप्टर का वन शॉट। और हमारा जो फर्स्ट चैप्टर है, पहले तो वो कौन सा था, जब हमारे पास सबसे पहले सिलेबस जो था, जब तक सीबीएसई ने सिलेबस को रिड्यूस नहीं किया था तब तो था solution, तब तो था सॉलिड स्टेट, पर अब वो क्या कन्वर्ट हो चुका है, अब हमारे पास जो फर्स्ट चैप्टर आ चुका है वो आ चुका है solution. तो अभी हम शुरू करने जा रहे हैं हमारा चैप्टर solution. तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले क्वेश्चन यही उठता है कि solution का मीनिंग क्या होता है। तो अगर हम यहाँ पे बात करें solution का, तो solution क्या है, वो एक मिक्सचर है। वो क्या है, एक मिक्सचर है। अब मिक्सचर क्या होता है, मिक्सचर को हम सबसे पहले अगर लोकल लैंग्वेज में बात करें तो इसको हम इम्प्योर बोलते हैं। इसे हम क्या बोलते हैं, इम्प्योर बोलते हैं। और इम्प्योर का मीनिंग क्या होता है, जिसमें किसी चीज़ की मिलावट होती है। तो अगर हम वैसे मिक्सचर की बात करें तो मिक्सचर का मीनिंग ये होता है कि ऐसी थिंग जो मोर देन वन जो आपके पास कंपाउंड्स हैं उनसे मिलके बनी होती है, उसे हम क्या कहते हैं, मिक्सचर कहते हैं। और जो मिक्सचर होते हैं ये होते हैं हमारे पास टू टाइप के। एक तो होता है हमारे पास होमोजीनियस मिक्सचर। कौन सा मिक्सचर होता है, होमोजीनियस मिक्सचर। और एक होता है हमारे पास हेट्रोजीनियस मिक्सचर। अब इन दोनों में क्या फ़र्क है, इन दोनों में ये फ़र्क है कि इसके अंदर जो आपके पास होमोजीनियस मिक्सचर होगा ना, इसके अंदर जो पार्टिकल का साइज होगा ना वो वन नैनोमीटर से छोटा होगा। फर्स्ट थिंग तो ये। सेकंड थिंग हमारे पास क्या आ जाएगी कि ये जो हमारे पास होमोजीनियस मिक्सचर होगा इसके अंदर आप ये लगा लो कि जो हमारे पास दो तरह के ये लगा लो कंपाउंड्स है जिनसे ये मिक्सचर बना है ना, हम उसकी ना अलग अलग बाउंड्रीज को डिस्टिंग्विश नहीं कर सकते। हमें सारा का सारा मिक्सचर एक जैसा लिखेगा दिखेगा स्टार्टिंग से लेकर एंड तक। और अगर हम solution की बात करें तो solution भी कुछ ऐसा ही होता है। अगर हम स्टार्टिंग से लेकर एंड तक देखते हैं तो वो क्या होता है, होमोजीनियस होता है। हम अगर एज्यूम करते हैं कि एक हमारे पास ग्लास वाटर है, ओके, वो सारा स्टार्टिंग से लेकर एंड तक आपको एक जैसा दिख रहा है, क्योंकि वो एक कंपाउंड है तो वो आपको वो होमोजीनियस ही होगा, ओके। और ये हमने टेन, ये हमने नाइन टेंथ में पढ़ रखा है। अब मैंने क्या कर दिया, मैंने वन टीस्पून उसमें सोल्ट डाल दिया और सोल्ट को मैंने मिक्स नहीं किया, सोल्ट नीचे बैठ जाएगा, आपको अलग से दिखेगा। अब आप अलग से बाउंड्री बता सकते हो, तो वो क्या बन चुका है, वो हेट्रोजीनियस बन चुका है। अब मैंने उसको स्टीर कर दिया। अब स्टीर करने पर क्या होगा कि जितना भी सोल्ट होगा वो वाटर में मिक्स, वो क्या हो चुका है, मिक्स हो चुका है। तो स्टार्टिंग से लेकर एंड तक आपको सारा का सारा क्या दिखेगा, एक जैसा दिखेगा। तो अभी भी है तो वो मोर देन वन कंपोनेंट से बना हुआ, पर सारा आपको क्या दिख रहा है, एक जैसा दिख रहा है। तो ऐसे मिक्सचर को कहा जाता है, हमारे पास जो टर्म आती है वो आती है होमोजीनियस मिक्सचर, और इस होमोजीनियस मिक्सचर को ही solution कहा जाता है। तो हमने यहाँ पर सबसे पहले ये क्लियर कर लिया कि होमोजीनियस का मीनिंग क्या होता है, ओके, और मिक्सचर का मीनिंग क्या है हमने वो भी देख लिया। तो सबसे पहले अगर हम solution टॉपिक की बात करें तो solution का मीनिंग क्या होता है, इसका मीनिंग होता है solution is a homogeneous mixture. ये क्या है, ये एक होमोजीनियस मिक्सचर है।
of two और मोर कंपोनेंट्स। इसमें क्या होंगे, टू या मोर कंपोनेंट्स होंगे जिसका ये क्या है, होमोजेनियस मिक्सचर है। और अगर हमारे पास टू कंपोनेंट्स हैं तो इन्हें क्या कहा जाएगा, सोल्यूट एंड सॉल्वेंट। अब यहाँ सबसे बड़ा क्वेश्चन ये आता है, सोल्यूट का मीनिंग क्या है और सॉल्वेंट का मीनिंग क्या है। अब मैंने क्या किया था, मैंने एक कंटेनर लिया था, कंटेनर में मैंने वाटर डाल रखा था, ओके, और थोड़ा सा मैंने इसमें क्या डाल दिया था, सॉल्ट डाल दिया था। तो इसके अंदर एक चीज़ तो ज़्यादा अमाउंट में रखी है, एक चीज़ कम अमाउंट में रखी है। तो जो थिंग ज़्यादा अमाउंट में रखी हुई है, जैसे कि वाटर हो गया, इसको हम क्या बोल देंगे, इसको हम यहाँ पे सॉल्वेंट बोल देंगे, ओके। और जो चीज़ हमारे पास कम अमाउंट में रखी है ना, जैसे कि सॉल्ट हो गया, इसे हम क्या कह देंगे, इसे हम सोल्यूट कह देंगे जब हम इसको मिक्स कर चुके होंगे। अब यहाँ हमारे पास एक डेफिनेशन तो ये आ चुकी है कि सोल्यूट क्या होता है और सॉल्वेंट क्या होता है। सेकंड थिंग हमें जो यहाँ समझनी है वो ये समझनी है कि सोल्यूट वो होता है जो डिसॉल्व हो जाएगा, जो चीज़ कम अमाउंट में होती है वो हमेशा डिसॉल्व हो जाएगी, ओके। तो यहाँ पे हम ये भी बोल सकते हैं the component which get dissolved is known as solute, okay. और इसके अलावा फिर सॉल्वेंट क्या होगा, सॉल्वेंट वो कंपोनेंट होगा जिसमें डिसॉल्व किया जाएगा। तो इस तरह से हमने यहाँ पे ये क्लियर कर दिया कि solution के अंदर कि सोल्यूट क्या होता है और सॉल्वेंट क्या होता है, ओके। तो यानी जिसका अमाउंट ज़्यादा होगा हम उसे क्या कहेंगे, उसे हम यहाँ पे solution, उसे हम यहाँ पे सॉल्वेंट कहेंगे, और जिसका अमाउंट यहाँ कम होगा उसे हम क्या कहेंगे, सोल्यूट कहेंगे। तो जो हमारे पास एक solution होता है वो किस किस से बना होता है, सोल्यूट प्लस सॉल्वेंट से। अगर हमारे पास एक सोल्यूट है, ओके, और एक सॉल्वेंट है हमारे पास, तो हमारे पास यहाँ पे क्या बन जाएगा, solution बन जाएगा। क्योंकि ये solution एक सोल्यूट और एक सॉल्वेंट से बना है, इसके नाम के आगे एक वर्ड और लग जाता है, वो लग जाता है बाइनरी। बाइनरी का मतलब क्या होता है, टू यूनिट्स, ओके। तो टू जो थिंग्स होती हैं उससे बना है तो वो क्या हो जाएगा, बाइनरी solution. अब यहाँ पे ऐसा भी तो हो सकता है, मान लो मैंने कंटेनर ले लिया, उसमें मैंने सॉल्ट भी डाल दिया, उसमें मैंने शुगर भी डाल दी, तो इस केस में हम क्या करेंगे, इस केस के अंदर आपके पास हमेशा सॉल्वेंट तो एक ही होता है, सोल्यूट मोर देन वन हो सकते हैं, सॉल्वेंट कभी भी वन से ज़्यादा नहीं हो सकता, ओके। अगर हम यहाँ पे वैसे सिंपली सॉल्वेंट को अगर परसेंटेज बेस पे देखें तो जिसकी भी परसेंटेज 50% से ज़्यादा है, यानी 51% से ज़्यादा है, उसको हम सॉल्वेंट कहते हैं। तो जो आपके पास वाटर होगा वो हमेशा इसमें क्या रहेगा, जब मैंने शुगर भी डाल दी और सॉल्ट भी डाल दिया, वो 51% से ज़्यादा रहेगा, और 51% से ज़्यादा कोई एक ही चीज़ हो सकती है, एक से ज़्यादा थिंग्स नहीं हो सकती। इसलिए क्या होगा कि जो सॉल्वेंट होगा वो क्या होगा, वो हमारे पास हमेशा उसका जो आपके पास 51% से ज़्यादा होगा उसी को हम सॉल्वेंट कहेंगे, और सॉल्वेंट हमेशा वन हो सकता है। इसके अलावा जो 50% से कम यानी 49% या उससे कम होगा वो क्या होता है, वो हमारे पास हमेशा सोल्यूट होता है। अब उसमें तो मोर देन वन थिंग्स भी आ सकती हैं, तो इसलिए हमारे पास सॉल्वेंट हमेशा एक होता है, सोल्यूट मोर देन वन हो सकते हैं। जैसे कि मैंने आपको अभी बताया कि हम यहाँ पर एक कंटे, एक ग्लास वाटर में सॉल्ट भी डाल देते हैं और यहाँ पे हम शुगर भी डाल देते हैं, तो वहाँ पे दो दो सोल्यूट हो चुके हैं, बस उसका नाम जो होगा वो बाइनरी नहीं रहेगा, थ्री के अकॉर्डिंग हम उसका नाम सेटअप हो जाएगा। तो हमने यहाँ पे क्या देख लिया कि solution का मीनिंग क्या है, solution किस किस से बना हुआ है, उनकी डेफिनेशंस क्या है, हमने यहाँ पे उनकी भी बात कर ली। Okay, the component present in lesser amount then other component in solution is called solute. और इसी तरह से हमारे पास एक डेफिनेशन और आ चुकी है सॉल्वेंट की, और बाइनरी solution क्या होता है ये भी मैं अभी आपको बता चुका हूँ। तो सबसे पहले हमने यहाँ पे जो डेफिनेशंस हैं उन्हें क्लियर कर लिया है। तो अब हम चलते हैं कि हमारे पास जो solution होते हैं वो कितने टाइप के होते हैं। तो अब अगर मैं बात करूँ तो solution जो होगा ना, उसकी जो स्टेट क्या होगी, सॉलिड होगी, लिक्विड होगी या गैस होगी, ये डिपेंड करेगा कि उसके अंदर सॉल्वेंट कौन सा है। अगर उसका सॉल्वेंट सॉलिड है तो उसकी स्ट-, क्योंकि उसी में ही दूसरी चीज़ डिसॉल्व हो जाएगी, तो उसकी स्टेट भी क्या मिलेगी आपको, सॉलिड स्टेट मिलेगी। अगर उसका जो सॉल्वेंट है वो लिक्विड है तो उसकी लिक्विड स्टेट मिलेगी, और उसका अगर जो सॉल्वेंट है वो गैस है तो पूरे solution की आपको गैसियस स्टेट मिलेगी। इसलिए हमारे पास क्या होता है कि सॉल्वेंट के बेस पर और हमारे पास ये आ चुके हैं, तीन तरह के solution आ चुके हैं। ओके, पर इस तीन तरह के solution के अंदर जो आपके पास सोल्यूट है वो भी तो सॉलिड लिक्विड गैस हो सकता है। तो इस तरह से हमारे पास जो टोटल solution बनते हैं वो नाइन टाइप्स के बनते हैं। जब हम यहाँ पे थ्री इंटू में थ्री करते हैं, यानी थ्री टाइप के सॉल्वेंट हो गए, थ्री टाइप के solution हो गए, तो टोटल जो हमारे पास फैक्टर आए हैं वो नाइन आ चुके हैं। तो सबसे पहले अगर हमारे पास सोल्यूट जो है वो गैसियस स्टेट में है और हमारा सॉल्वेंट भी गैसियस स्टेट में है, तो ये भी एक solution है जिसका एग्जाम्पल होता है एयर। ओके, सेकंड हमारे पास एग्जांपल क्या आता है कि सोल्यूट जो है वो तो गैसियस स्टेट में है, पर जो सोलवेंट है वो लिक्विड स्टेट में आ चुका है। जैसे हम कोल्ड ड्रिंक वगैरह पीते हैं उसमें क्या होता है, जो हमारे पास वाटर होता है वो लिक्विड स्टेट में होता है, पर उसके अंदर जो हम गैस डालते हैं कार्बन डाइऑक्साइड, वो कौन सी स्टेट में होती है, वो होती है, अ, स-, गैसियस स्टेट में। तो इस तरह से हमारे पास जो कार्बोनेटेड वाटर बन जाता है वो भी क्या होता है, एक solution होता है। ओके, अब अगर हम थर्ड solution की बात करें, इसमें क्या होगा, सोल्यूट तो गैस होगा और जो सॉलिड होगा वो सॉल्वेंट होगा, वो सॉलिड होगा। इसका एग्जांपल क्या रह जाता है कि जो हमारे पास कोई भी मेटल है वो कौन सी पाउडर्ड फॉर्म में है, और जब उसके ऊपर हमारे पास वहाँ पे क्या हो जाता है कि कोई भी गैस उसके ऊपर एब्जॉर्ब हो जाती है, तो उस केस के अंदर वो जो बनता है solution, ओके, वो हमें क्या दिखता है, वो हमें दिखता है यहाँ पर, अ, कौन सी स्टेट में, सोल्यूट गैसियस स्टेट में, सॉल्वेंट सॉलिड स्टेट में। इसमें एक्चुअल में ये होमोजीनियस नहीं रहता, पर अगर हम देखेंगे ना तो हमें गैस दिखेगी नहीं, हमें सारा होमोजीनियस दिखता है। ओके, एक्चुअल में एक दूसरे में अच्छे से डिसॉल्व नहीं हुए, जो गैस हुई है ऊपर एब्जॉर्ब हुई है, पर वो हमें लग, ये लगा लो ऐसा लगता है, तो हमने उसको इस कैटेगरी में रखा हुआ है। फिर हमारे पास क्या आता है, सॉल्वेंट हमने ले, सोल्यूट हमने ले लिया लिक्विड स्टेट में, और वही हमने सॉल्वेंट ले लिया गैसियस स्टेट में। इसका एग्जांपल क्या आ जाएगा, फोग आ जाएगा। फोग में क्या होता है, गैस के अंदर ये लगा लो वाटर की ड्रॉप्स वगैरह जो है वो यहाँ आ जाती है। और हमारे पास जो फिफ्थ यहाँ पे बनेगा solution, हमारे पास सोल्यूट भी लिक्विड स्टेट में है और सॉल्वेंट भी लिक्विड स्टेट में है, तो इस केस में जो हमें मिलता है उसे हम क्या कहते हैं, वो भी हमारे पास solution आ जाता है। इसमें जैसे अल्कोहल हमने मिक्स कर दिया वाटर में। अब एक क्वेश्चन आता है अल्कोहल और वाटर वाला, उसको हम यहाँ पे थोड़ा सॉल्व कर लेते हैं। मान लो मेरे पास 51% क्या है यहाँ पर वाटर है, तो इसके अंदर मैंने फिर अल्कोहल कितना ले लिया, मैंने 49% अल्कोहल ले लिया मैंने। ओके, तो इस केस के अंदर यहाँ अगर हम देखें तो सोल्यूट कौन सा होगा और सॉल्वेंट कौन सा होगा, हमें साफ पता चल रहा है कि ये हमारे पास सॉल्वेंट होगा, ये सोल्यूट होगा। सेकंड केस मैंने क्या लिया, मैंने 51% अल्कोहल ले लिया, तो 49% मैंने क्या ले लिया, वाटर ले लिया। तो इस केस के अंदर सोल्यूट कौन सा होगा और सॉल्वेंट कौन सा होगा, तो अभी हमने बात की थी कि जिसका अमाउंट ज़्यादा है उसको हम यहाँ पे क्या लेके चलते हैं, उसको हम यहाँ पे सॉल्वेंट लेके चलते हैं। तो अल्कोहल यहाँ पे क्या हो जाएगा, सॉल्वेंट हो जाएगा। अब मैंने जो थर्ड केस लिया है ना, उसमें मैंने 50% तो वाटर ले लिया और 50% ही अल्कोहल ले लिया। अब हम अगर हम बात करें कि यहाँ पे इसका, इसमें से सोल्यूट कौन सा होगा, सॉल्वेंट कौन सा होगा, तो इसके आंसर कई बार ये, अ, वाइवा में या वैसे ही जस्ट बातचीत में पूछ लिया जाता है, किसी कोई भी टीचर पूछ सकता है ये क्वेश्चन। ओके, तो इस तरह से इसका आंसर हम क्या देंगे, इस केस के अंदर इस पूरे वर्ल्ड में जिस चीज़ का सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है उसको हम यहाँ पे किसकी तरह लेके चलते हैं, सॉल्वेंट की फॉर्म में। अगर हम अल्कोहल और वाटर की बात करें तो वाटर जो है वो हमारी इस अर्थ पे ज़्यादा मिलता है और इसका भी यूज़ ज़्यादा किया जाता है, कपड़े धोने में, पीने में, नहाने में किया जाता है। तो हम इसको क्या कहते हैं, इसको हम एज अ सॉल्वेंट पहले प्रेफरेंस देंगे। और इसकी एक जो आईयूपैक ने क्या कर रखा है, एक लिस्ट बना रखी है पूरी की पूरी कि सबसे पहले अगर यहाँ पे दोनों 50-50% आ जाएं तो हमने किसको पहले चूज करना है, किसको बाद में चूज करना है। तो उस कैटेगरी में जो वाटर है वो पहले आता है अल्कोहल से, इसलिए हम यहाँ पे क्या करते हैं, वाटर की प्रेफरेंस को ज़्यादा लेके चलते हैं। तो जब 50-50% आ जाएगा तब हमने उस टेबल को फॉलो करना होता है, उसके अकॉर्डिंग जो वाटर होगा वो क्या होगा, सॉल्वेंट होगा। तो हमने यहाँ पे ये देख लिया कि सॉल्वेंट क्या होता है और सोल्यूट क्या होता है जब 50-50 रेशियो आ जाए। हमारे पास अब सिक्स तरह का solution क्या बनेगा, जब हमारे पास जो सोल्यूट होगा वो लिक्विड होगा, सॉल्वेंट क्या होगा, सॉलिड होगा, तो वो आ जाएगा। जैसे कि मैंने यहाँ पे एक तरह से क्या कर दिया, जिंक है ना, जिंक, उसके अंदर मैंने मर्क्यूरी डाल दिया। तो जब भी किसी भी मेटल के अंदर अगर मर्क्यूरी को मिक्स किया जाता है ना, उसको अमलगम कहा जाता है। तो जब हमने जिंक में मर्क्यूरी को ऐड कर दिया तो इसका जिंक अमलगम बन चुका है। तो उसमें क्या होगा, इसके अंदर सोल्यूट लिक्विड होगा और जो हमारे पास सॉल्वेंट होगा वो सॉलिड होगा। सेम ऐसे ही हमारे पास यहाँ पे तीन तरह के solution और आ जाएंगे, जिसके अंदर क्या होगा, जो आपके पास सोल्यूट है वो तो सॉलिड होगा और जो आपके पास सॉल्वेंट है वो गैस होगा। इसका आंसर क्या आ जाएगा, स्मोक आ जाएगा। इसके अलावा जो हमारे पास सोल्यूट सॉलिड है और जो हमारे पास सॉल्वेंट है वो क्या है, लिक्विड है। अभी हमने देखा था एक गिलास ऑफ वाटर में जब हमने शुगर को मिक्स किया या सॉल्ट को मिक्स किया तो वो हमारे पास क्या था, वो इसी का एग्जाम्पल था। और जब हमारे पास सोल्यूट और सॉल्वेंट दोनों के दोनों सॉलिड है तो इसका एग्जाम्पल आता है एलोइस। हम एलोइस को क्या लेके चलते हैं, उसको हम यहाँ पे, अ, solution ही, solution में ही काउंट करते हैं। तो इस तरह से हमारे पास यहाँ पे जो टाइप्स ऑफ solution है वो हमने यहाँ पे पढ़ लिए। नेक्स्ट हमारे पास ये आ जाता है कि अब हमने solution के बारे में पढ़ लिया है, उसमें सोल्यूट क्या है, सॉल्वेंट क्या है, ये पढ़ लिया है। अब हमारे पास क्वेश्चन ये आता है कि सोल्यूट कितना है, उसको हम कैसे स्टडी करेंगे। तो यहाँ पे हमारे पास कुछ एक टर्म्स आती हैं। तो सबसे पहले जो टर्म आती है वो आती है कंसंट्रेशन। कंसंट्रेशन का मीनिंग यही है कि सोल्यूट का अमाउंट कितना पड़ा है किसी solution में या किसी आपके पास सोलवेंट है उसके रिस्पेक्ट में कितना रखा है, तो उसको हम क्या कहते हैं, उसको हम कंसंट्रेशन कहते हैं। अब जो कंसंट्रेशन होती है ना, उसको हम यहाँ पे थ्री फॉर्म में लेके चलते हैं। पहले हम उस कंसंट्रेशन को किस फॉर्म में लेके चलते हैं, उसको हम मास की फॉर्म में लेके चलते हैं। सेकंड जो हमारे पास थिंग आती है वो वॉल्यूम आती है, और थर्ड जो थिंग आती है वो हमारे पास यहाँ पे आती है मोल्स। तो हमारे पास जो सोल्यूट या सोलवेंट प्रेजेंट हो सकता है वो या तो हम उसका मास काउंट कर सकते हैं कि मास के अकॉर्डिंग क्या आएगा, यानी हमने क्या किया, हमने सोल्यूट भी जो काउंट किया है उसका भी मास काउंट कर लिया, जो solution है उसको भी मास के अकॉर्डिंग काउंट कर लिया। तो हमारे पास कुछ प्रोबे-, कुछ एक टर्म्स यहाँ से बन जाएंगी। या फिर मेरे पास सेकंड टर्म है वॉल्यूम, इसमें क्या होगा, मैंने सोल्यूट क्या काउंट कर लिया, मास में काउंट कर लिया, और सॉरी वॉल्यूम में काउंट कर लिया, और जो सोलवेंट या solution है वो भी क्या कर लिया, वॉल्यूम में काउंट कर लिया। एक डेफिनेशन यहाँ से बन जाएगी। इसी तरह से मैं ये भी कर सकता हूँ कि सोल्यूट तो मैंने मास में काउंट कर लिया, solution मैंने वॉल्यूम में काउंट कर लिया, क्योंकि सोल्यू-, जो solution होगा वो ज़्यादा अमाउंट में होगा, लिक्विड स्टेट में होगा, तो हम उसका वॉल्यूम काउंट कर सकते हैं। तो एक फॉर्मूला हमें यहाँ से ऐसे मिल जाएगा। एक क्या बन सकता है, मैंने सोल्यूट तो मोल में काउंट कर लिया, solution को क्या कर लिया, वॉल्यूम में काउंट कर लिया। इसके अलावा हम इलेक्ट्रॉन्स के अकॉर्डिंग भी देखेंगे कि कितने इलेक्ट्रॉन लेने पर वो, यानी उसका इक्विवेलेंट वेट निकालेंगे, उसके अकॉर्डिंग एक फोर्थ टर्म आ जाती है, उसको ले लिया हमने, वॉल्यूम को ले लिया। या फिर हमने सोल्यूट भी मोल ले लिए, हमने सोलवेंट वगैरह जो भी है, solution जो भी है वो भी वॉल्यूम, वो भी मोल्स में ले लिया। तो इस तरह से हमारे पास यहाँ पर ये मेन, मेनली ये तीन फैक्टर होते हैं, इनके कॉम्बिनेशन से बहुत सारी डेफिनेशंस बन जाती हैं। अभी हमने उसी की स्टडी करनी है। तो सबसे पहले आता है हमारे पास मास परसेंटेज। अब परसेंटेज कैसे निकालते हैं, जिसका अमाउंट निकालना है डिवाइड में टोटल अमाउंट लेके चलते हैं, इनटू में हंड्रेड कर देते हैं, वो परसेंटेज है। पर नाम के आगे क्या लिखा है, मास लिखा है। मास का मीनिंग क्या हुआ कि हमने उसका मास लेके चलना है। अब आप मास परसेंटेज किसकी निकालोगे, सोल्यूट की निकालोगे, क्योंकि हमने सोल्यूट के अमाउंट को पता करना है। तो हम यहाँ पे क्या लेके चलेंगे, mass of the component in the solution, यानी मान लो मैं सोल्यूट को निकाल रहा हूँ तो सोल्यूट का मास कितना है, divide by total mass of the solution into में हंड्रेड परसेंट। तो इस तरह से हमारे पास क्या आ जाएगा, जो सोल्यूट कितना प्रेजेंट है किसी solution में उसकी परसेंटेज आ गई। आप चाहो तो solution की, आप चाहो तो सोल्वेंट की भी निकाल सकते हो। हमें क्या लेना पड़ेगा, मास लेना पड़ेगा सोल्वेंट का, या फिर हंड्रेड में से उसको माइनस कर दो सोल्यूट वाले आंसर को।
तो हमने क्या किया, हमने सोल्यूट और solution दोनों किसकी फॉर्म में ले लिए, मास की फॉर्म में ले लिए। तो पहला जो फॉर्मूला बनाया है हमने इसकी हेल्प से बनाया है। सेकंड फॉर्मूला बनाते हैं वो है हमारे पास वॉल्यूम परसेंटेज। इसमें क्या होता है, हम यहाँ पे सोल्यूट का वॉल्यूम लेके चलते हैं, डिवाइड में क्या लेके चलते हैं, जो आपके पास solution है उसका वॉल्यूम लेके चलते हैं इनटू में हंड्रेड परसेंट। तो इस तरह से जो सोल्यू जो आपके पास सोल्यूट है उसकी वॉल्यूम में परसेंटेज आ जाती है। हम चाहे तो सोलवेंट की भी वॉल्यूम में परसेंटेज निकाल सकते हैं। जो सोल्यूट में आंसर आया है हंड्रेड में से उसको माइनस कर दो, या फिर हम वॉल्यूम ले लेंगे किसका, सोलवेंट का, डिवाइड में क्या कर देंगे, टोटल वॉल्यूम कर देंगे, इनटू में हंड्रेड परसेंट कर देंगे। तो इस तरह से हमें यहाँ पे क्लियर हो चुका है कि मास परसेंटेज और वॉल्यूम परसेंटेज कैसे निकालते हैं। तो मास बाय मास जब हमने यहाँ पे सोल्यूट और solution दोनों के दोनों का मास लिया है तो एक फॉर्मूला ये रहा। दूसरा फॉर्मूला कैसे निकला है, जब मैंने दोनों को क्या लिया है, वॉल्यूम लिया है। तो इसी तरह से हमारे पास ये तीन चार फैक्टर होते हैं, इन्हीं का कॉम्बिनेशन लेके चलते हैं कि इसको हमने न्यूमरेटर में ले लिया, डिनोमिनेटर में भी मास ले लिया, इसको न्यूमरेटर में ले लिया, डिनोमिनेटर में भी ये ले लिया, ये भी सेम ऐसे न्यूमरेटर डिनोमिनेटर में लेके चलते हैं। या फिर क्या करेंगे, इसको न्यूमरेटर में ले लिया, इसको डिनोमिनेटर में ले लिया, ओके, इसको न्यूमरेटर में ले लिया, इसको डिनोमिनेटर में ले लिया। तो इस तरह से हम यहाँ पे इसको लेके चलते हैं। अब हमारे पास थर्ड आता है मास वॉल्यूम परसेंटेज। इसमें हम क्या करते हैं, जो इसमें वेट मास हम एक ही लेके चल रहे हैं, इसमें हम मास को तो न्यूमरेटर में लेके चलते हैं, वॉल्यूम को डिनोमिनेटर में लेके चलते हैं। तो अब यहाँ पे हमारे पास क्या आ जाएगा, वेट या मास ऑफ सोल्यूट डिवाइड में क्या आ जाएगा, volume of solution, okay, into में हंड्रेड परसेंट। तो इस तरह से हमने यहाँ पे वेट वॉल्यूम परसेंटेज निकाल ली। ओके, तो ये हमने यहाँ पे थ्री फॉर्मूलाज डिराइव कर लिए। फोर्थ फॉर्मूला क्या आता है हमारे पास, यहाँ आ रहा है पीपीएम। इसका मतलब होता है पार्ट्स पर मिलियन। कई बार ऐसा होता है कि देखो मैंने यहाँ पे हंड्रेड से मल्टीप्लाई की है, क्यों की है, क्योंकि मुझे पता है कि सोल्यूट जो होगा वो बहुत कम अमाउंट में होगा और solution ज़्यादा अमाउंट में होगा, तो मेरे पास आंसर फ्रैक्शन में आएगा, वन से कम आएगा। उसको एक प्रॉपर नंबर देने के लिए कि हमें जीरो पॉइंट ना लगाना पड़े, हम इसको हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देते हैं। हम फ्रैक्शन को क्या करते हैं, परसेंटेज में कन्वर्ट कर देते हैं। पर कई बार हंड्रेड से मल्टीप्लाई करने पर भी क्या हो जाता है कि हमें जो सेटिस्फैक्ट्री आंसर मिल नहीं पाता, हमें आंसर पॉइंट्स में मिल पाता है। फिर हम क्या करते हैं, उसकी थाउजेंड से मल्टीप्लाई करते हैं, और थाउजेंड से मल्टीप्लाई करने पर भी आंसर जीरो पॉइंट जीरो जीरो में आ रहा होता है, यानी उसका अमाउंट हद से ज़्यादा कम पड़ा है, यानी इतना सारा वाटर है तो सिर्फ इतना सा सॉल्ट पड़ा है। इसको आप ऐसे लेके चल सकते हो। तो इतना सा सॉल्ट को हम किस तरह से इतने सारे वाटर के अंदर काउंट करेंगे, तो हमें यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, एक बिग नंबर से मल्टीप्लाई करना पड़ता है, ताकि जो हमारा आंसर है ना वो हमें कुछ पॉइंट्स में या कुछ ऐसा आ सके कि जिसको हम रिमेंबर कर सके, हमें zero point zero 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 ना लगाना पड़े। तब हमारे पास एक नई टर्म आती है पार्ट्स पर मिलियन। इसमें हम क्या करते हैं, हम हंड्रेड की जगह उसका मल्टीप्लाई कर देते हैं किसके साथ, वन मिलियन के साथ, जिससे क्या होता है कि वो एक नंबर जो होता है ना वो एक प्रॉपर लगभग टू हंड्रेड, वन हंड्रेड या ऐसी फॉर्म में आ जाता है, जिससे कि हम उसको ईजिली रिकॉग्नाइज कर सके और इसको हम कैलकुलेट कर सके। और कई बार अगर ये नंबर भी कम पड़ जाए तब हम यहाँ पे क्या निकालते हैं, पीपीबी निकालते हैं, जिसका मीनिंग क्या होता है, पार्ट्स पर बिलियन। तब हम ten raise to the power nine से मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो इस तरह से ये जो टर्म होती है ये करती है डिपेंड कि हमारे पास सोल्यूट का अमाउंट कितना रखा है। बहुत कम रखा है तो इनका यूज किया जाएगा, ज़्यादा रखा है तो इसका यूज हम नहीं करेंगे। ओके, तो अब हमारे पास ये आ चुका है। नेक्स्ट हमारे पास डेफिनेशन आती है नॉर्मेलिटी। अब नॉर्मेलिटी का मीनिंग क्या होता है हमें पहले वो देखना पड़ेगा। इसमें हम क्या करते हैं, हमारे पास सेम वैसा फॉर्मूला है, हम ऊपर लेके चलेंगे हमारे पास क्या, नंबर ऑफ ग्राम इक्विवेलेंट्स, और डिवाइड में लेके चलेंगे वॉल्यूम। अब हमने क्या कहा था कि न्यूमरेटर में कुछ और लेके चलते हैं, डिनोमिनेटर में कुछ और लेके चलते हैं। तो डिनोमिनेटर में तो मैंने क्या ले लिया, वॉल्यूम ले लिया। तो सबसे बड़ा क्वेश्चन ये आता है कि न्यूमरेटर में जो ले रखा है उसका मीनिंग क्या होता है। देखो अगर हम यहाँ बात करें कि करेंसी की, तो एक हमारे पास इक्विवेलेंट वर्ड आता है, हमें पहले उसको समझना पड़ेगा कि इक्विवेलेंट का मीनिंग क्या होता है। तो सबसे पहले मैं आपको इक्वल का मीनिंग बताता हूँ, फिर मैं इक्विवेलेंट का मीनिंग बताता हूँ। मैं यहाँ पे एकदम सिंपल एग्जाम्पल का यूज करूंगा। मान लो मेरे पास वन, यहाँ पे टेन किलोग्राम शुगर है, टेन किलोग्राम क्या है, शुगर है, और इसको मैंने इक्वल रख दिया टेन किलोग्राम राइस के। तो अगर मैं यहाँ पे इनकी क्वांटिटी की बात करूँ ना तो वो इक्वल है। अगर मैं इनकी क्वांटिटी की बात करूं तो वो क्या है, वो इक्वल है कि ये भी टेन किलोग्राम है, ये भी टेन किलोग्राम है, जिसका मैग्नीट्यूड इक्वल होता है, मैग्नीट्यूड और यूनिट सेम होती है, हम वहां पे इक्वल वर्ड का यूज करते हैं। ओके, पर अगर मैं यहाँ पे बात करता हूँ इनके प्राइसेस की, तो टेन किलोग्राम शुगर को मैं अगर वन किलोग्राम फिफ्टी रुपीज़ की लेके चल रहा हूँ तो टेन किलोग्राम कितने की आ रही है, फाइव हंड्रेड की आ रही है। और अगर मैं वन किलोग्राम अच्छे वाले राइस को हंड्रेड रुपीज़ के जी लेके चल रहा हूँ तो टेन किलोग्राम राइस कितने के आ रहे हैं, वन थाउजेंड रुपीज़ के आ रहे हैं। तो अगर मैं यहाँ पे इनकी क्वांटिटी की बात करूँ वो तो इक्वल है, पर अगर हम मार्केट में लेने जाएंगे ना तो जितने में ये आएंगे वो चीज़ इक्वल नहीं है, वो चीज़ इक्वल नहीं है। इसका मीनिंग क्या है, क्योंकि अब हमें यहाँ पे एक नया कंसेप्ट समझना पड़ेगा कि अगर मैं यहाँ पे वन किलोग्राम शुगर की बात करता हूँ तो वन किलोग्राम शुगर मुझे कितने की मिल रही है, वो मुझे फिफ्टी रुपीज़ की मिल रही है। तो जब मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, मैं यहाँ पे एक यूनिट की कंपैरिजन किसी दूसरी यूनिट से करता हूं, तब हम वहां पे इक्वल वर्ड ना यूज करके इक्विवेलेंट वर्ड यूज करते हैं। मैं यहाँ पे ये नहीं कह रहा कि मुझे वन किलोग्राम शुगर देने के लिए वन किलोग्राम पैसे देकर आने पड़ेंगे, मुझे वहां पे फिफ्टी रुपीज देकर आने पड़ेंगे वन के जी शुगर के लिए। इसका मतलब क्या हुआ कि वन के जी शुगर जो है वो रुपीज के अंदर इसके इक्वल हो चुकी है। तो यहाँ हम वर्ड जो हम यूज करते हैं वो हम इक्विवेलेंट यूज करते हैं। ओके, सेम इसी तरह का कंसेप्ट हमें कहाँ मिलता है, नॉर्मेलिटी में मिलता है। इसमें क्या होता है, हमारे पास आयोन्स होते हैं। अब सिंपल सी बात है, कोई चीज वाटर में घुलेगी तो मैक्सिमम चांसेस हैं कि वो आयोन्स की फॉर्म में घुलेगी। आयोन्स नहीं घुल रहा, जैसे शुगर है वो आयोन्स नहीं बनाती, अगर वो आयोन्स की फॉर्म में घुल रही है, ये कंसेप्ट हमारे पास तब आएगा। ये कंसेप्ट ये कहता है कि जो हमारे पास आयोन्स घुले हैं ना, उसको इलेक्ट्रॉन कितने देने हैं। मान लो अगर मैं बात करता हूं, मेरे पास मैंने वन मोल एजी प्लस घोल रखा है, तो इसको अगर मुझे न्यूट्रल करना है तो मुझे, मुझे वन मोल इलेक्ट्रॉन देने पड़ेंगे। समझ आ गया? और अगर मैंने वन मोल यहाँ पे जेड एन टू प्लस घोल रखे हैं, तब मुझे इसको यहाँ पे न्यूट्रल करने के लिए कितने इलेक्ट्रॉन देने पड़ेंगे? टू मोल इलेक्ट्रॉन देने पड़ेंगे। अब मैं तो यहाँ पे वन मोल इलेक्ट्रॉन ही देना चाहता हूँ, मैं यहाँ पे क्या करना चाहता हूँ, ओनली वन मोल इलेक्ट्रॉन ही देना चाहता हूँ। तो उसके लिए मेरे पास क्या आ जाएगा, मुझे यहाँ पे वन मोल इलेक्ट्रॉन देने होंगे, तो इसका जो मास मेरे पास आएगा उसको मुझे टू से क्या करना पड़ेगा, डिवाइड करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि जब मैं वन मोल इलेक्ट्रॉन दूंगा तो वन मोल के अकॉर्डिंग ये तो हाफ मोल ही बनेंगे ना। अगर मैंने इलेक्ट्रॉन जब वन मोल उसके दे दिया सिल्वर के, तो वन मोल सिल्वर बनेगा, यानी एक सौ आठ ग्राम सिल्वर बन गया आपके पास। अगर मैं वन मोल यहाँ पे इलेक्ट्रॉन दे रहा हूँ जिंक को, तो वो उसको तो चाहिए दो मोल, पर अगर मैं वन मोल दे रहा हूँ तो वहाँ पे हाफ मोल ही जिंक बन पाएगा। तो ये क्या हो चुका है कि जब मैं जितने भी आयोन्स हैं उनको मैं वन मोल इलेक्ट्रॉन देता हूँ, तो जितना अमाउंट उनका बनता है ना, उसको क्या कहा जाता है, उसको उनका इक्विवेलेंट वेट कहा जाता है। यानी कि एक मोल इलेक्ट्रॉन देने पर जितना अमाउंट किसी मेटल का हमें मिलेगा वो क्या होता है, वो होता है उसका इक्विवेलेंट वेट। तो हमें पता चल गया कि इक्विवेलेंट वेट क्या होता है। अब ये तो है नहीं ना कि जो solution बना होगा उसको मैं, उसमें आपने वन इक्विवेलेंट वेट ही डाला होगा। मान लो जैसे कि मैं एल्यूमिनियम की बात करता हूँ, उसका इक्विवेलेंट वेट नाइन होता है, ओके, क्योंकि एल्यूमिनियम पे थ्री पॉजिटिव चार्ज आता है और एक मोल एल्यूमिनियम का मास कितना है, ट्वेंटी सेवन है, तो डिवाइड बाय थ्री करूंगा तो यहाँ आता है नाइन। तो जब आपके पास एल्यूमिनियम है उसके कितना यहाँ पे इक्विवेलेंट वेट है, नाइन ग्राम है। अब ये तो है नहीं कि मैं नाइन ग्राम खोलूंगा, मैं थ्री ग्राम भी तो खोल सकता हूँ, मैं थ्री ग्राम डिजोल्व कर सकता हूँ। तो हम यहाँ पे क्या निकालते हैं, ग्राम इक्विवेलेंट निकालते हैं। ये कैसे निकलता है, जितना आपने सोल्यूट लिया है, जैसे कि मैंने एल्यूमिनियम लिया है थ्री ग्राम, और डिवाइड में क्या आएगा, जितना उसका इक्विवेलेंट वेट है, ये हम लेके चलते हैं तो हमें यहाँ से क्या मिल जाएगा, ग्राम इक्विवेलेंट मिल जाएगा। और जब इस ग्राम इक्विवेलेंट को हम डिवाइड कर देंगे टोटल वॉल्यूम के साथ, तो हमें क्या मिलेगी, नॉर्मेलिटी मिलेगी। तो यहाँ हमने ये समझ लिया नॉर्मेलिटी का मीनिंग क्या होता है। नेक्स्ट टर्म आती है मोल फ्रैक्शन। इसमें हम क्या लेके चलते हैं, इसमें जो भी आंसर है हम मोल्स की फॉर्म में निकालते हैं। जैसे कि मुझे यहाँ पे मोल फ्रैक्शन निकालना है किसी कंपोनेंट का, तो मोल को हम सबसे ऊपर लेके चलेंगे, उसके नंबर ऑफ मोल्स कितने हैं, डिवाइड में लेके चलेंगे टोटल मोल कितने हैं, रिएक्ट उसके अंदर हमारे पास सोल्यूट प्लस सॉल्वेंट दोनों के टोटल मोल्स आ जाएंगे। तो हमने यहाँ पे ये समझ लिया कि मोल फ्रैक्शन क्या होता है।
अब यहाँ पे हम क्या करते हैं, मैंने मान लो मोल फ्रैक्शन निकालना है, उसको हम जाई से रिप्रेजेंट करते हैं, वो मैंने यहाँ पे निकालना है किसका, एक हमारे पास दो वर्ड्स आते हैं ए प्लस बी। ए को मैं हमेशा सॉल्वेंट लेके चलूंगा, बी को मैं हमेशा सोल्यूट लेके चलूंगा। तो यहाँ पे अगर मुझे क्या करना है, मोल निकालने हैं किसके, मोल फ्रैक्शन निकालना है सोल्यूट का, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, मुझे नंबर ऑफ मोल लेने पड़ेंगे, सॉरी सॉल्वेंट का निकालना है तो नंबर ऑफ मोल लेने पड़ेंगे किसके, यहाँ पे सॉल्वेंट के। डिवाइड में क्या करना पड़ेगा, टोटल नंबर ऑफ मोल लेने पड़ेंगे सॉल्वेंट प्लस सोल्यूट। तो इस तरह से मोल फ्रैक्शन किसका आ जाएगा, सॉल्वेंट का। सेम ऐसे ही अगर मैं सोल्यूट का मोल फ्रैक्शन निकालना चाहता हूँ तो मुझे यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, मोल लेने पड़ेंगे सोल्यूट के, डिवाइड में क्या करना पड़ेगा, टोटल मोल लेने पड़ेंगे। तो इस तरह से हम यहाँ पे क्या कर सकते हैं, मोल फ्रैक्शन निकाल सकते हैं। अगर मैं इन दोनों को ऐड कर दूं तो क्या होगा, तो जाई ए प्लस जाई बी करने वाला हूं मैं। अब देखते हैं अब क्या होगा। तो जाई ए क्या था, N A divide by N A plus N B plus में N B divide by N A plus N B. तो जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो इसका डिनोमिनेटर सेम है तो न्यूमरेटर डायरेक्टली ऐड हो जाएंगे, N A plus N B divide by N A plus N B. तो इससे ये कट जाएगा, आंसर कितना आया, वन आया। यानी जो हमारे पास टोटल मोल फ्रैक्शन है उसका आंसर क्या आता है, वन आता है। अब अगर मैंने मान लो कि एक का मोल फ्रैक्शन निकाल लिया, दूसरे का निकालना हो तो क्या करना पड़ेगा, वन में से माइनस कर दो पहले के मोल फ्रैक्शन को। तो हम इस तरह से भी मोल फ्रैक्शन निकाल सकते हैं। तो ये हमारे पास आ जाती है फोर्थ टर्म। नेक्स्ट हमारे पास टर्म आती है मोलैरिटी। अब मोलैरिटी कैसे निकालेंगे, अब हम डायरेक्टली मोल वर्ड का यूज करेंगे। जब हम यहाँ पे क्या करेंगे, न्यूमरेटर में नंबर ऑफ मोल्स ले लेंगे, डिवाइड कर देंगे टोटल वॉल्यूम से, तब हमें यहाँ पे क्या मिल जाता है, हमें यहाँ पे मिल जाती है मोलैरिटी। ओके, नेक्स्ट जो हमारे पास फॉर्मूला आता है वो आता है मोलैलिटी। अब अगर हम बात करें कि मोलैरिटी नॉर्मेलिटी में प्रॉब्लम क्या है, तो ये सबके डिवाइड में क्या आ रहा है, वॉल्यूम आ रहा है। यहाँ इसके डिवाइड में क्या है, वॉल्यूम है। नॉर्मेलिटी के डिवाइड में क्या था, वॉल्यूम था। तो वॉल्यूम जो होता है वो टेम्परेचर डिपेंडेंट होता है। अब हर कंट्री का सेम टेम्परेचर तो है नहीं, इंडिया में थोड़ी गर्मी ज़्यादा है, सर्दियाँ आ जाएंगी, ठंड ज़्यादा हो जाएगी, तो इस तरह से क्या हो जाएगा, वहाँ पे टेम्परेचर चेंज होने की वजह से वॉल्यूम चेंज होगा, वॉल्यूम चेंज होगा तो हर बार सेम वैल्यू लेने पर आंसर भी डिफरेंट डिफरेंट आएगा। यानी हमें यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, टेम्परेचर कांस्टेंट रखना पड़ेगा। अगर टेम्परेचर चेंज हुआ तो आंसर चेंज हो सकता है। अगर इस कंट्री का अलग आंसर आ रहा है, किसी और कंट्री का अलग आंसर आ रहा है, तो हम एक वैलिड आंसर कैसे निकालेंगे। तो हमें यहाँ पे क्या करना पड़ता है, कुछ ऐसी टर्म्स का भी यूज करना पड़ता है जो चेंज नहीं होती टेम्परेचर से। जैसे कि मास हो गया, मोल हो गए, वो कभी भी टेम्परेचर डिपेंडेंट नहीं है, वो टेम्परेचर से चेंज नहीं होंगे। इसलिए जितने भी टर्म्स में हमने न्यूमरेटर डिनोमिनेटर मास या फिर मोल लिए हैं वो सब क्या होती है, टेम्परेचर इंडिपेंडेंट होती है, फिक्स रहती हैं। जैसे कि मोलैलिटी, मोलैरिटी क्या है, ये टेम्परेचर इंडिपेंडेंट है। ऊपर क्या है, मोल्स ऑफ सॉल्यूट, डिवाइड में क्या आ रहा है, mass of solvent in kilogram. पहले हमने solution लिया था, अब हम सॉल्वेंट ले रहे हैं, वो भी क्या ले रहे हैं, मास ले रहे हैं किलोग्राम में, जो टेम्परेचर से चेंज नहीं होता। तो ये जो टर्म होती है ये क्या होती है, ये इंडिपेंडेंट होती है टेम्परेचर के। इसके अलावा हमने यहाँ पे एक टर्म और पढ़ी है, और वो टर्म कौन सी थी हमारे पास, अभी जो हमने जिसको देखा था मोल फ्रैक्शन, वो भी क्या थी, इंडिपेंडेंट थी टेम्परेचर के। सेम ऐसे ही हमारे पास नेक्स्ट टर्म आ जाती है फॉर्मेलिटी। अब फॉर्मेलिटी का मतलब क्या होता है, फॉर्मेलिटी एक फॉर्मेलिटी की तरह ही है, जैसे हमने मोलैरिटी पढ़ा है सेम क्या है, फॉर्मेलिटी है। यहाँ हमने नंबर ऑफ मोल्स लिखे हैं सोल्यूट के, ओके, वहाँ हम लिख देंगे जो नंबर ऑफ मोल्स किसके हैं उसका हमने क्या लेके चलना है, फॉर्मूला मास। फॉर्मूला मास क्या होता है, कोई भी जो आपके पास आयोन्स होते हैं, जैसे NaCl है, ये सॉल्ट है, इसका जो ये फॉर्मूला है, इसका जो मास होता है वो इसका फॉर्मूला मास होता है। बस यहाँ पे यही बोल रखा है, ये स्पेशल मोलैरिटी ही होती है आयोन्स के केस में। तो ये हमने यहाँ पे ये देख लिया, और इन सब के टर्म्स के बारे में आपको बता चुका हूँ कि जो हमारे पास mass percentage, ppm, mole fraction, molarity क्या होती है, डिपेंड इंडिपेंडेंट होती है टेम्परेचर के। मोलैरिटी होती है वो टेम्परेचर का फंक्शन है, क्योंकि वॉल्यूम अगर चेंज होगा टेम्परेचर के अकॉर्डिंग चेंज होगा और मास पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो यहाँ पे हमने ये पढ़ लिया कि जो हमारे पास कौन-कौन से फैक्टर्स हैं और क्या-क्या वो करती हैं, ये सब हमने पढ़ लिया। अब हमारे पास नेक्स्ट टर्म आ रही है यहाँ पे सोल्यूबिलिटी। अब सोल्यूबिलिटी का मतलब क्या होता है, अब हम एक स्टेप और एडवांस जा रहे हैं। हमने यहाँ पे क्या कर लिया, पहले हमने कंटेनर लिया था, उसमें सोल्यूट डाला था, हमने क्या क्या किसको बोला ये सब हमने पढ़ लिया, वो कितना पड़ा है ये भी हमने पढ़ लिया। अब हम पढ़ेंगे वो कितना घुलता है उसमें। सोल्यूबिलिटी का मतलब क्या होता है कि अगर आपके पास कोई एक सब्सटेंस है, वो एक पर्टिकुलर अमाउंट ऑफ सॉल्वेंट में कितना डिसॉल्व हो चुका है, उसको हम क्या कहते हैं, उसको हम सोल्यूबिलिटी कहते हैं। तो solubility of a substance is its maximum amount that can be dissolved in a specific amount of water. ये किस पे डिपेंड करती है, ये नेचर जो होता है सोल्यूट और सॉल्वेंट का, टेम्परेचर प्रेशर इस पे डिपेंड करती है। टेम्परेचर इंक्रीज करोगे तो जो सॉलिड होगा वो ज़्यादा घुल जाएगा। जैसे कि मैंने कंटेनर ले लिया, वाटर डाल रखे है, उसके अंदर मैंने सोल्यूट डाल दिया, यानी, अ, सॉलिड फॉर्म में डाल दिया, सॉल्ट डाल दिया, शुगर डाल दी। अगर वो हम घोलते जाएँगे घोलते जाएँगे तो एक ऐसी ट-, ऐसा ऐसा टाइम आ जाएगा जब वो और घुलना बंद हो जाएगा। तब अगर हम उसको थोड़ा गर्म कर दें तो उस टाइम पर हम उसके और ज़्यादा डिजोल्व कर सकते हैं। तो इस तरह से वो जो हमारे पास टर्म आती है ना, जब हमारे पास सोल्यूट सॉलिड होता है तो सोल्यूबिलिटी इंक्रीज हो जाती है। वही जब हम बात करते हैं, अगर मैंने सोडा वाटर ले लिया या मैंने सिंपल वाटर ले लिया, आप उसको हीट करना तो आप उसमें से बबल्स निकलते देखोगे। अगर मेरे पास जो सोल्यूट है वो गैसेस फॉर्म में है तब सोल्यूबिलिटी गर्म करने पे क्या हो जाती है, डिक्रीज हो जाती है। तो हमने यहाँ पे यही बात की है। इसके अलावा इसकी इंटरेक्शन कैसी है सोल्यूट और सॉल्वेंट की, इस पे भी सोल्यूबिलिटी डिपेंड करती है। तो अभी हमने यहाँ पे ये बात करनी है सोल्यूबिलिटी क्या होती है, सॉलिड कि जब हम इसको लिक्विड में क्या करते हैं, डिसॉल्व करते हैं। तो ये अभी मैंने आपको बता दिया कि ये क्या होगा, ये सारा का सारा टर्म मैं आपको बता चुका हूँ। मैक्सिमम हमें यही देखना है कि the solid which is in, uh, when a solid solute is added to the solvent, some solute dissolved while some solute partis-, uh, particles get separated. यही है, जब हमने एक्स्ट्रा अमाउंट में डाल दिया तो कुछ तो घुल जाएंगे, कुछ अल-, बाहर रह जाएंगे। जब बाहर रह गए तो उनमें क्या आ गया, इक्विलिब्रियम आ गया कि जैसे घुल, जो घुल रहे हैं वो बार बार और घुल, जो बाहर रह रहे हैं वो घुलते जा रहे हैं, जो घुल चुके हैं वो वापस बाहर आ रहे हैं। एक तरह से उनके बीच में क्या हो चुका है, डायनामिक इक्विलिब्रियम आ चुका है, दोनों का रेट सेम हो चुका है। इसको हम अच्छे से प्लस वन में पढ़कर आ चुके हैं। तो इस तरह से यहाँ पे क्या होता है कि जैसे जैसे कंसंट्रेशन हम सोल्यूट की इंक्रीज करेंगे उससे क्या हो जाएगा, solution की जो सोल्युबिलिटी है उस पर भी इफेक्ट पड़ेगा। अगर हम यहाँ पे सिंपली बात कर सकते हैं तो ये क्या होता है, सोल्युबिलिटी का मीनिंग जो मैक्सिमम अमाउंट हम डिसॉल्व कर सकते हैं किसका, सोल्यूट का किसी भी solution में, यानी कि इक्विलिब्रियम आने से पहले पहले की कंडीशन, कितना सोल्यूट वो उसमें डिसॉल्व किया जा सकता है, उसे हम क्या कहते हैं, सोल्युबिलिटी कहते हैं। अब जो सोल्युबिलिटी के ऊपर किसका इफेक्ट पड़ता है, टेम्परेचर का इफेक्ट पड़ता है। कैसे पड़ेगा, अगर हमारे पास जो रिएक्शन है वो जो आपके पास हमने सोल्यूट लिया है वो जब मैंने उसको solution में मिक्स कर दिया तो वहाँ पे solution बन गया। अब जो solution है अगर वो जो हमारे पास डिसॉल्व हुआ है वो प्रोसेस एंडोथर्मिक है, मतलब कि वो थोड़ा ठंडा हो चुका है, एंडोथर्मिक प्रोसेस है, तो हमें पता है कि इक्विलिब्रियम तो आ ही चुका है वहाँ पे आगे जाके। जब मैंने और ज़्यादा सॉल्ट डाला तब वहाँ पे क्या होगा कि अगर वो प्रोसेस एंडोथर्मिक है तो एंडोथर्मिक में क्या होता है, हीट देने पे रिएक्शन कहाँ जाती है, फॉरवर्ड जाती है ली चैटर प्रिंसिपल के अकॉर्डिंग। तो यहाँ पे भी क्या होगा, सेम चीज़ होगी। अगर हम हीट देंगे तो ली चैटर प्रिंसिपल के अकॉर्डिंग रिएक्शन कहाँ जाएगी, फॉरवर्ड जाएगी, और यानी वो चीज़ ज़्यादा घुल जाएगी। और अगर वो एक्सोथर्मिक है उस केस में सोल्युबिलिटी डिक्रीज भी हो सकती है। तो यहाँ पे हमने ये देख लिया कि जो टेम्परेचर है उसका इफेक्ट कितना पड़ता है, कैसे पड़ता है। इसके अलावा अगर हम नेचर की बात करें तो आपके पास हमने एक रूल पढ़ा हुआ है लाइक डिसॉल्व लाइक। आपके पास सोल्यूट और सॉल्वेंट दोनों पोलर हैं तो अच्छे से डिसॉल्व हो जाएंगे। अगर सोल्यूट पोलर है, सॉल्वेंट पोलर नहीं है या कुछ ऐसा है तब ये डिसॉल्व नहीं हो पाएंगे, तब सोल्युबिलिटी कम होगी। तो ये भी हम जानते हैं। और अगर हम बात करते हैं इफेक्ट ऑफ प्रेशर की, तो जो आपके पास सोल्यूट और सॉल्वेंट है दोनों हमने सॉलिड और लिक्विड स्टेट में ले रखे हैं, दोनों क्या होते हैं, इनकम्प्रेसिबल होते हैं जब प्रेशर लगाया जाए, तो इसलिए प्रेशर का कुछ खास इफेक्ट नहीं पड़ता इन पे। तो यहाँ हमने ये देख लिया कि जो सोल्युबिलिटी है उस पर टेम्परेचर का या इन सारे फैक्टर्स का कितना इफेक्ट पड़ता है। नेक्स्ट हमारे पास आता है solubility of gas in a liquid. तो इसमें क्या होता है, इसके अंदर हमारे पास जो हमने अगर निकालना है कि कितना ज़्यादा अमाउंट गैस का डिसॉल्व हो चुका है वो हम यहाँ देखते हैं। तो हमें यहाँ सिंपली एक ही चीज़ समझनी है कि अगर कोई गैस है वो ईजिली लिक्विफाइबल है, यानी आप उस गैस को ईजिली लिक्विफाई कर सकते हो, तो वो ज़्यादा डिसॉल्व हो जाएगी किसके अंदर, वाटर के अंदर, वो ज़्यादा सोल्यूबल होगी। जैसे कि सी ओ टू गैस होती है वो ज़्यादा सोल्यूबल होती है as compare to hydrogen and oxygen. इसलिए हम यहाँ पे क्या करते हैं, जो भी सोडा वाटर होता है उसमें मेनली कौन सी गैस का यूज़ किया जाता है, और सी ओ टू का यूज़ किया जाता है। एक्चुअली सी ओ टू हमारी बॉडी में जा तो रहा है पर उसका ज़्यादा जाना हमारे लिए अच्छा नहीं रहता, क्योंकि वो एक एसिडिक solution बना देता है। इसके अलावा जो अगर हम हाइड्रोजन की बात करें तो आजकल हाइड्रोजन वाटर बहुत चल रहा है, ट्रेंडिंग में ही है कि हाइड्रोजन वाटर अगर बॉडी में जाएगा, जैसे कि हाइड्रोजन वाटर में हाइड्रोजन मिक्स है तो बॉडी में वो क्या करता है, बहुत ज़्यादा अच्छे इफेक्ट्स लेकर आता है। पर हाइड्रोजन जो होता है वो बहुत कम सोल्यूबल होता है, इसलिए वो एक स्पेशल जो बिग मशीन्स आती हैं या स्पेशल वाटर प्यूरीफायर्स आती हैं उन्हीं में ही लगा होता है। तो हमने यहाँ पे ये देख लिया कि किस तरह से कोई गैस अगर हमारे लिए ज़्यादा बेनिफिशियल है पर वो ज़्यादा सोल्यूबल नहीं है तो हम इसका यूज़ नहीं कर पा रहे। ओके, इसके अलावा अगर हम नेचर की बात करें तो यहाँ पे क्या होता है, gases capable of forming ions. जो गैस आयोन बना सकती है किसके अंदर, एक्वा solution के अंदर, वो क्या मिलेगी, वो ज़्यादा सोल्यूबल मिलेगी। जैसे कि एच सी एल हो गया, अमोनिया गैस हो गया, हम इनको भी क्या करते हैं, वाटर में डिजोल्व लेके चलते हैं। अब हम बात करते हैं अफेक्ट ऑफ टेम्परेचर की। तो इसके केस में क्या होता है, अगर हम सोल्यूबिलिटी की बात करें तो वो क्या हो जाती है, वो टेम्परेचर इंक्रीज करने पे डिक्रीज हो जाती है। इसका रीज़न क्या रहता है कि जब हम गैस के अंदर हम सॉल्वेंट मिक्स करते हैं तो यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे ना हीट जो होती है वो देनी पड़ती है, यानी रिएक्शन कौन सा है हमारे पास, सॉरी हीट यहाँ पे क्या है, निकलती है। तो उस टाइम पे जो हमारे पास रिएक्शन है वो कौन सी है, ये हमेशा एक्सोथर्मिक रहती है। तो इस केस में क्या होता है, इस केस के अंदर अगर हम इसको हीट करेंगे तो जो रिएक्शन है वो बैकवर्ड चली जाएगी और बैकवर्ड जाने की वजह से क्या हो जाएगा, सोल्युबिलिटी डिक्रीज हो जाएगी। इसलिए जो टेम्परेचर जैसे भी इंक्रीज करेंगे ना, कोई भी अगर हमने लिक्विड के अंदर गैस डाल रखी है तो हमेशा क्या हो जाएगी, वहाँ पे जो गैस की सोल्युबिलिटी है वो कम हो जाएगी। नेक्स्ट हमारे पास आता है अफेक्ट ऑफ प्रेशर। अगर हम प्रेशर की बात करें तो जितना ज़्यादा हम प्रेशर लगाएंगे उतनी ही ज़्यादा हमें यहाँ पे क्या मिलेगी, हमें यहाँ पे सोल्युबिलिटी मिलेगी। और इसको हम यहाँ पे एक हमारे पास हेनरी लॉ आता है, हम उसके अकॉर्डिंग देख भी सकते हैं। तो नेक्स्ट जो हमारे पास यहाँ पे कंसेप्ट आ रहा है वो आ रहा है हेनरी लॉ। ये हमें क्या कहता है, ये हमें ये कहता है कि हमारे पास एक टर्म आती है पार्शियल प्रेशर। अब सबसे बड़ा क्वेश्चन पार्शियल प्रेशर का मीनिंग क्या है, तो पार्शियल प्रेशर का मीनिंग ये होता है कि मान लो मेरे, मैंने प्रॉपर एक हाइड्रोजन गैस ले रखी है तो उसका जो प्रेशर आएगा ना, पूरा प्रेशर आएगा, वो होता है उसका कंप्लीट प्रेशर। पर अगर मैंने हाइड्रोजन के साथ मान लो और यहाँ पे कोई और गैस है, नाइट्रोजन गैस है, उसको भी एक कंटेनर में मिक्स कर दिया। अब यहाँ पे क्या हो रहा है कि टोटल प्रेशर जो आ रहा है वो हाइड्रोजन और नाइट्रोजन दोनों की वजह से आ रहा है, पर ओनली हाइड्रोजन की वजह से जो प्रेशर लग रहा है ना, अब हाइड्रोजन अपना अलग प्रेशर लगा रहा है, नाइट्रोजन अलग अलग लगा रहा है, पर दोनों गैस मिक्स है, हमें तो एक साथ मिल रहा है। तो अगर मैं ओनली हाइड्रोजन के प्रेशर की बात करूँ ना, तो उसका जो प्रेशर होगा वो टोटल का कुछ पार्शियल पार्ट ही होगा, तो उसको हम बोलते हैं पार्शियल प्रेशर ऑफ हाइड्रोजन। और बाकी बचा हुआ जो प्रेशर है वो क्या हो जाएगा, वो हमारे पास हो जाएगा पार्शियल प्रेशर ऑफ नाइट्रोजन। तो इस तरह से हमारे पास यहाँ पे क्या मिल जाता है, हमें पार्शियल प्रेशर मिल जाता है हाइड्रोजन का और नाइट्रोजन का अलग-अलग मिल जाता है। टोटल करेंगे वो हमें कंप्लीट प्रेशर मिल जाएगा। तो यहाँ अगर हम बात करते हैं कि हमने किसी गैस को क्या कर रखा है, हमने उस गैस को डिसॉल्व कर रखा है किसी लिक्विड में, तो गैस जितना प्रेशर लगा रही है कंटेनर पर या कहीं भी, वो उसका क्या होगा, वो उसका पार्शियल प्रेशर होगा जो उसका गैसेस फेज में लगता है।
ओके, तो यहाँ पे P क्या हो जाएगा हमारे पास पार्शियल प्रेशर, X क्या हो जाएगा हमारे पास, ये जाई है एक्चुअली, तो ये मोल फ्रैक्शन हो जाएगा गैस का। तो ये हमें क्या मिलता है हेनरी लॉ, वो हमें ये मिलता है जो P है वो प्रोपोर्शनल टू हमें जाई मिलता है। और जब हम ये प्रोपोर्शनलिटी का साइन हटाते हैं हमें क्या यहाँ पे मिल जाता है, एक कांस्टेंट मिल जाता है। इस कांस्टेंट को हम क्या कहते हैं, हेनरीज कांस्टेंट कहते हैं। ओके, तो ये जो हमारे पास हेनरीज कांस्टेंट होता है ये क्या होता है, ये यहाँ पे नेचर ऑफ गैस पर डिपेंड करता है। जितनी, जितना ज़्यादा सोल्यूबिलिटी होगी गैस की, इसकी जो वैल्यू जो हमें मिलेगी उतनी कम मिलेगी, यानी इसकी वैल्यू जितनी ज़्यादा होगी गैस उतनी कम डिसॉल्व होने वाली है। ओके, तो इस तरह से हमें यहाँ पे ये पता चल गया कि सेम प्रेशर के ऊपर अगर इसकी वैल्यू ज़्यादा है तो क्या हो जाएगा, गैस कम डिसॉल्व होगी, अगर हेनरीज कांस्टेंट की वैल्यू कम है तो गैस ज़्यादा डिसॉल्व हो जाएगी। तो इस वजह से हम यहाँ पे ये देखते हैं कि जो आपके पास जितना ज़्यादा मोल फ्रैक्शन आएगा ना वो इसके अपोजिट चलता है, यानी जितना ज़्यादा मोल फ्रैक्शन होगा गैस उतनी डिसॉल्व हो रही है, यानी उतना कम क्या आएगा, हेनरी कांस्टेंट आएगा। तो हमें यहाँ पे क्या मिलता है, जो हेनरी कांस्टेंट है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल मिलता है मोल फ्रैक्शन के। और जब हम यहाँ पे ये देखते हैं टेम्परेचर के रिस्पेक्ट में, तो हम यहाँ ये देखते हैं कि जो हेनरी कांस्टेंट है वो टेम्परेचर के क्या मिलता है, वो प्रोपोर्शनल मिलता है। तो जितना ज़्यादा टेम्परेचर होगा उतना ज़्यादा हेनरी कांस्टेंट होगा। ओके, और उस हिसाब से जो गैस है वो भी कम डिसॉल्व हो रही है। तो इन्हीं दो से हमने कंक्लूजन निकाल लिया कि जितना ज़्यादा टेम्परेचर होता है उतना कम क्या होता है हमारे पास, उतनी कम हमारे पास सोल्यूबिलिटी आती है, क्योंकि उतना कम क्या हो जाएगा, मोल फ्रैक्शन हो जाएगा हमारे पास। इसलिए जो हमारे पास एक्वेटिक स्पीशीज होती है ना, वो कोल्ड वाटर में ज़्यादा कंफर्टेबल होती है, क्योंकि उन्हें वहाँ पे ऑक्सीजन ज़्यादा मिल रही होती है as compare to the hot water. तो हमने यहाँ ये देख लिया हेनरीज कांस्टेंट क्या होगा। तो अब हम यहाँ देखने वाले हैं कि जो हेनरीज जो लॉ है ये इसकी यहाँ पे एप्लीकेशन क्या क्या है। तो फर्स्ट एप्लीकेशन क्या है कि ये क्या करता है, हम इसकी हेल्प से यानी हमें पता चल जाता है कि जो हमारे पास सोल्यूबिलिटी है सी ओ टू की, वो हमने वाटर में कितना डिसॉल्व करना है, सबकी कैलकुलेशन हम कर सकते हैं। तो इसमें हम क्या करते हैं, एक बोतल लेते हैं, उसमें हमने वाटर डाल दिया, उसमें हमने गैस डाल दी। अब हम क्या करेंगे, उसके अंदर प्रेशर ज़्यादा डाल देंगे, क्योंकि प्रेशर कम डालोगे तो सोल्यूबिलिटी कम हो जाएगी, गैस उसमें डिसॉल्व हो नहीं पाएगी। आप देखते हो कि आपको कोल्ड ड्रिंक हमेशा कोल्ड ही सर्व की जाती है, अगर वो गर्म होगी ना तो टेम्परेचर ज़्यादा होने से जो गैस होगी वो डिसॉल्व तो हो नहीं पाएगी। आप जैसे उसकी बोतल को ओपन करोगे ना तो वहाँ पे सारे के सारे बबल्स की फॉर्म में वो बाहर निकल जाएगी। तो ये हमारे पास ये हेनरी लॉ की एप्लीकेशन है। सेकंड हमारे पास क्या आ जाता है, to avoid bends as well as toxic effects of high high concentration of nitrogen in blood. इसमें क्या होता है, हम यहाँ बात करते हैं जो स्कूबा डाइवर्स होते हैं ना, वो पहले क्या करते थे, उनको वाटर में जाना होता था बहुत टाइम के लिए, तो वो पहले ना क्या लेके जाते थे, पहले अपने साथ एक टैंक लेके जाते थे। तो एक बार उन्होंने क्या कर दिया कि फुल टू ऑक्सीजन का टैंक लेके जाना शुरू कर दिया, पर ज़्यादा कंसंट्रेशन ऑक्सीजन की मिलने से वो बीमार हो गए थे। ओके, इतनी ज़्यादा ऑक्सीजन मिलने से वो बेहोश से हो गए थे। तो इस वजह से उन्होंने ये यहाँ पे डिसाइड किया साइंटिस्ट ने कि हम इतनी परसेंटेज ऑक्सीजन की नहीं दे सकते, और ऑक्सीजन भी क्या है, ज़्यादा प्रेशर लगने पर भी अलग इफेक्ट कर रही है, तो थोड़ी इसकी प्रॉब्लम आ गई थी। फिर उन्होंने क्या किया कि जो हमारे एनवायरनमेंट में ऑक्सीजन है, यानी जो जो हमारे एनवायरनमेंट में एयर है वही एयर भर के दे दे, तो, तो उन्होंने जो इन, आप, इनके पास वो था सिलेंडर था, उसमें उतने ही परसेंट ऑक्सीजन उतने परसेंट नाइट्रोजन भर के दे दी। पर जैसे ही ये प्रेशर ज़्यादा लगा और वो जो स्कूबा डाइवर्स है वो पानी में गए, तो उसके अंदर जो नाइट्रोजन थी ना, बॉडी पर प्रेशर लगने की वजह से क्या हुआ कि वो ना हमारे ब्लड में सोल्यूबल होगी, और ब्लड में सोल्यूबल होने की वजह से ना उनकी जो हड्डियाँ थी ना वो बेंड होनी शुरू होगी कि वो ढंग से डाइव नहीं कर पा रहे थे। इस वजह से हमें ये पता चला कि ज़्यादा प्रेशर लगने पर जो नाइट्रोजन है वो हमारे ब्लड में डिजोल्व हो जाती है, वैसे तो होती नहीं, तब डिजोल्व हो जाती है तो वो प्रॉब्लम क्रिएट करती है। तो उसके बाद उन्होंने इसका solution निकाला और जो हमारे पास एक नोबल गैस होती है जो हमारे साथ रिएक्ट नहीं करती, उसको उसके अंदर डालना शुरू कर दिया। तो यहाँ पे वही लिखा हुआ है कि जो हमारे पास टैंक थे वहाँ पे बेंडिंग इफेक्ट को रोकने के लिए यहाँ पे क्या किया गया, डाइल्यूट कर दिया गया हीलियम के साथ भी। तो यहाँ पे हीलियम का हमने ज़्यादा यूज़ किया। फिर इसके अलावा हम यहाँ पे क्या देखते हैं कि जो जितना भी हम ज़्यादा ऊंचाई पे जाते हैं, जो पार्शियल प्रेशर है ऑक्सीजन का वो कम हो जाता है, जिस वजह से वहाँ पे ऑक्सीजन हमारे ब्लड में कम जा पाती है। और जो हमारे पास जो भी ऊपर ये लगा लो कि, अ, कोई भी माउंटेन है उस पे जो क्लाइंब कर रहे होती है उन्हें ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट होती है। ओके, तो यहाँ हमने ये पढ़ लिया कि हेनरी लॉ की एप्लीकेशन कौन-कौन सी है। अब हमारे पास जो नेक्स्ट कंसेप्ट यहाँ आने वाला है वो आने वाला है वेपर प्रेशर कैसे निकालते हैं लिक्विड solution का। उसमें हमने राउल्स लॉ भी पढ़ना है। अब ये राउल्स लॉ है तो अब हमने पहले इसको पढ़ना है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे vapour pressure of liquid liquid solution, यानी लिक्विड के अंदर लिक्विड डाल रखा है तब वेपर प्रेशर कैसे निकालते हैं। तो when two volatile liquids are taken in a closed vessel, हमने क्या किया है, दो वोलाटाइल लिक्विड हैं उनको एक ही वेसल में डाल दिया है, तो उस केस में क्या हो जाएगा, एक ऐसी स्टेज आ जाएगी कि तो वहां पे क्या होगा, मान लो ये मेरे पास कंटेनर है, यहाँ मैंने क्या कर रखा है, दो वोलाटाइल लिक्विड को मिक्स कर रखा है, इसको ऊपर से बंद कर रखा है, ये मैंने ऊपर से बंद कर दिया, तो एक ऐसी स्टेज आ जाएगी कि जो यहाँ पर इसका ये तो लिक्विड फेज है, इसको मैं वीपी लिख देता हूँ दोनों का, ये क्या है इसका, ये गैसियस फेज है, ये आपके पास लिक्विड फेज है, इसको मैं एलपी लिख देता हूँ, ये गैसियस फेज है, इसको हम बोलते हैं वेपर फेज, इसको मैं एक बार वीपी लिख देता हूँ। तो ये मेरे पास वेपर फेज आ गया, ये मेरे पास है लिक्विड फेज। इन दोनों में क्या आ जाएगा, इन दोनों में इक्विलिब्रियम आ जाएगा। आपने कई बार देखा होगा कि आप कोई बोतल में पानी डालते हो, उसको बंद कर देते हो, फिर आपको कुछ टाइम बाद आप रखते हो, आपको दिखता है कि बोतल को आपने ज़्यादा डिस्टर्ब नहीं किया तो कुछ एक वाटर की ड्रॉप्स ऊपर भी होती हैं। वो कैसे आती हैं, क्योंकि जो वाटर होता है ना उसका जो ऊपर उसके जो एम्प्टी स्पेस है, यानी जहाँ पे एयर तो है वहाँ पे क्या आ जाता है, इक्विलिब्रियम आ जाता है। तो कुछ वाटर वेपर्स ऊपर जाएंगे, कुछ ऊपर से नीचे आते रहेंगे, तो ऊपर जाके वो लग जाते हैं। तो यहाँ पे क्या क्रिएट हो जाता है, एक हमारे पास इक्विलिब्रियम आ जाता है। इसको हम किस तरह से बताते हैं, राउल्स लॉ की हेल्प से बताते हैं। ये क्या कहता है, ये कहता है कि एक पर्टिकुलर टेम्परेचर के ऊपर जो पार्शियल प्रेशर होगा ना किसी भी कंपोनेंट का, वो किसके इक्वल होगा, वो इक्वल होगा उसका जो वेपर प्रेशर है और प्योर फॉर्म में इनटू में उसका मोल फ्रैक्शन। ओके, यानी कि मैंने यहाँ पे दो यहाँ पे लिक्विड लिए थे, मैंने अगर ये जो मेरे पास एक लिक्विड है इसको मैंने लिक्विड नंबर वन बोल दिया, दूसरे को मैंने लिक्विड नंबर टू बोल दिया। अब मुझे ये चेक करना है कि इसका प्रेशर कितना लग रहा है, तो मुझे इसका पहले प्योर फॉर्म में प्रेशर निकालना पड़ेगा कि ये प्योर जब था पूरा का पूरा हंड्रेड परसेंट ये था, इसका कितना प्रेशर है। ओके, इसका मुझे अलग से निकालना पड़ेगा। ओके, फिर मुझे क्या करना पड़ेगा, ये चेक करना पड़ेगा मैंने इसको डाला कितना है, यानी इसका मोल फ्रैक्शन कितना है। जब उन दोनों की मल्टीप्लाई कर दूंगा तब जो वैल्यू आएगी वो यहाँ पे क्या कर रही है, वो यहाँ पे क्या कर रही है, इसका जो पार्शियल वेपर प्रेशर है उतना यहाँ पे वो होगा। तो यहाँ पे हमने ये देख लिया कि जो वेपर प्रेशर होता है लिक्विड solution का और राउल्स लॉ के अकॉर्डिंग वो क्या होता है, इसको अभी हम अच्छे से समझेंगे। मैंने यहाँ पे क्या कर लिया, मैंने यहाँ पे कंटेनर ले लिया, कंटेनर के अंदर मैंने दो लिक्विड डाल रखे हैं, हालांकि ये मिक्स हो चुके हैं, मैंने फिर भी यहाँ पे क्या कर लिया, ये मान लिया कि इतना पार्ट तो लिक्विड वन का पड़ा है, इतना पार्ट लिक्विड टू का पड़ा है। मैंने इसको ऊपर से क्या कर दिया, क्लोज कर दिया। तो यहाँ पे मुझे क्या मिलेंगे, मुझे कुछ पार्ट वन का मिलेगा, कुछ टू का मिलेगा। ऐसे ये मेरे पास लिक्विड नंबर वन है, ये लिक्विड नंबर टू है। मान लो ये मेरे पास ट्वेंटी परसेंट है, ये मेरे पास एटी परसेंट होगा, तो मुझे इनके मोल फ्रैक्शन तो पता चल गए, ट्वेंटी बाई हंड्रेड करूंगा, ये तो पॉइंट टू आ गया, ये पॉइंट एट आ गया। ओके, तो इनके मुझे मोल फ्रैक्शन पता चल गए। अब मैं क्या करूंगा, जब मुझे एल वन अलग से दे रखा है प्योर फॉर्म में, जब मुझे एल वन दे रखा है यहाँ पे, ये लगा लो ये एल वन था मेरे पास लिक्विड वन, इसका यहाँ पे कितना प्रेशर लग रहा है मैं वो देख लूंगा, और उस प्रेशर को क्या करूंगा, जितना ये मोल फ्रैक्शन है ना इससे मल्टीप्लाई कर दूंगा तो मुझे पता चल जाएगा कि इसका वेपर प्रेशर इसमें कितना है। सेम ऐसे ही मैं दूसरा कंटेनर लूंगा, उसमें मैं प्योर एल टू ले लूंगा, इसका चेक कर लूंगा कि इसका यहाँ पे प्रेशर कितना लग रहा है, उसको इसके मोल फ्रैक्शन से मल्टीप्लाई कर दूंगा तो जो वैल्यू मुझे मिलेगी ना उतना प्रेशर इसका यहाँ पे लग रहा है। और टोटल प्रेशर कितना होगा, जो इसका प्रेशर लग रहा है उसके अंदर इसका प्रेशर को क्या कर दूंगा, ऐड कर दूंगा, वो मुझे टोटल प्रेशर मिल जाएगा। यानी जो हमने निकाला है वो पार्शियल प्रेशर है। इसको हम समझते हैं, जैसे कि मेरे पास अभी हमने हेनरी लॉ लगा लो या कैसे भी अभी हमने समझा था कि ये हमें मेनली अभी हम राउल्स लॉ की बात कर रहे हैं, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, मैंने पहले solution को P1 मान लिया, ये इसका जो प्रेशर अभी लग रहा है पार्शियल प्रेशर वो किसके प्रोपोर्शनल है, जितना उसका मोल फ्रैक्शन है। और जब इसके साइन को हटाया तो इनटू में क्या आ गया, जब इसका प्योर फॉर्म में पार्शियल प्रेशर, प्योर फॉर्म में कितना प्रेशर था वो आ गया वैल्यू। सेम ऐसे ही हम टू के लिए निकाल लेंगे, जो टोटल हमारे पास कितना आ जाएगा हम इन दोनों को ऐड कर देंगे। ओके, तो इससे हमें टोटल प्रेशर मिल जाएगा जो किसके इक्वल था, जो इन दो के इक्वल था, और ये हम निकाल चुकी है। तो ये हमने यहाँ पे ये पढ़ लिया कि राउल्स लॉ क्या कहता है। मेन जो राउल्स लॉ आता है वो इसके ऊपर नहीं आता, ये तो एक लिक्विड लिक्विड solution था। जब हमारे पास सॉलिड लिक्विड solution आता है, यानी एक चीज़ तो डिसॉल्व हो रही है दूसरी डिसॉल्व नहीं हो रही, तब किस तरह का solution बनता है, हमने मेनली उस पर बात करनी है कि उसके केस में क्या होगा। अब हमने यहाँ पे बात करनी है vapour pressure of solution of solid in liquid. अब हमने क्या कर रखा है, पहले हमने दोनों लिक्विड लिए थे, अब मैंने एक कंटेनर ले लिया, इसके अंदर मैंने एक लिक्विड तो ले रखा है, दूसरा मैंने सॉलिड ले लिया, पर अब जो सॉलिड है ना वो अपने वेपर्स नहीं बनाएगा। पहले क्या था, पहले मैंने दोनों लिक्विड लिए थे, दोनों लिक्विड क्या कर रहे थे, अपने वेपर्स बना रहे थे, ओके, और उसकी वजह से दोनों का प्रेशर काउंट हो रहा था। पर अब जो हमने इसमें सोल्यूट डाल दिया है ना, सोल्यूट डाला है वो सॉलिड स्टेट में डाला है, वो अपने वेपर्स नहीं बनाएगा, उसको नॉन वोलाटाइल कहा जाता है, जिसका बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा होता है, जिसके वेपर्स नहीं बन पाते, यानी कि वो दूसरे के वेपर बनाने में भी क्या करेगा, वहाँ पे थोड़ी सी प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। अब हमने ये केस लेके चलना है, if non volatile solute is added to the solvent to given solution, vapour pressure हम किस पे डिपेंड करेगा, वो, वो सिर्फ और सिर्फ सॉल्वेंट, अकेले सॉल्वेंट पे डिपेंड करेगा, और वो जो ओरिजिनल वैल्यू होगी उससे क्या आएगा, लोअर आएगा। जब अकेला सॉल्वेंट रखा होता, मान लो यहाँ मैंने अकेला सॉल्वेंट रखा हुआ है, तो इसका वेपर प्रेशर क्या आता, ज़्यादा आता। अब मैंने इसमें सोल्यूट डाल दिया तो कुछ सोल्यूट क्या होंगे, ऊपर वाली जगह भी घेर लेंगे। अब यहीं से तो वेपर निकलने थे, अब जब ये जगह सोल्यूट ले चुकी हैं तो यहाँ से वेपर निकल नहीं पाएँगे। अब वेपर ज़्यादा नहीं बनेंगे तो वेपर प्रेशर ज़्यादा नहीं होगा, यानी कि अब जो solution है उसका वेपर प्रेशर क्या होगा, सो, जो आपके पास प्योर सॉल्वेंट है उससे कम होगा। तो इस तरह से हमें यहाँ पे ये पता चलता है कि जो हमारे पास टोटल प्रेशर आएगा ना, वो किसकी वजह से आएगा, वो हमारे पास आएगा ओनली किसकी वजह से, जो हमारे पास सोल्यू-, सोल्यू-, सॉल्वेंट है, सॉल्वेंट है उसकी वजह से आएगा, और ये हमारे पास उसकी वैल्यू आ चुकी है। अब यहाँ पे एक्स वन क्या है हमारे पास, ये हम ये जाई वन है, इसका मीनिंग क्या है, जो आपके पास सॉल्वेंट है उसका मोल फ्रैक्शन कितना है, वो कैसे निकालते हो, वो हम ऐसे निकालते हैं। तब हम क्या कर सकते हैं, हम यहाँ पे यहाँ इसको पुट कर सकते हैं कि जो हमारे पास प्रेशर है टोटल वो क्या है, पी वन इंटू में ये हमारे पास क्या है, इसके इक्वल आ गया। अब पी टी को हम क्या ले जाएँगे, पी वन को इसके डिवाइड में ले जाएँगे, तो हमें ये क्या मिल गया, N one is equal to N one plus N two मिल गया। अब हम यहाँ पे क्या कर देंगे, इसको थोड़ा सोल्व कर देंगे, थोड़ा सा इसको हम चेंज कर देंगे, यानी इनके अंदर हम क्या करेंगे, इसको अपोजिट करके वन माइनस कर देंगे, थोड़ा सेटअप कर देंगे, तो हमें जो इक्वेशन है वो कुछ ऐसी मिल जाएगी, P naught one minus P T divide by P naught one मिल जाएगा equal to N two upon N one plus N two. तो N two upon N one plus N two क्या बन गया है, अब ये मोल फ्रैक्शन बन चुका है हमारे पास किसका, जो हमारे पास सोल्व जो सोल्यूट था उसका बन चुका है। बस इसको हमने क्या किया है, थोड़ा सा मॉडिफाई किया है। तो इस तरह से जो ये हमें है, ये हमें मिल चुका है। अब अगर हम यहाँ बात करें ये क्या हुआ है हमारे पास, तो अगर मैं पी नोट माइन वन में से पी टी माइनस करता तो ये मुझे मिल जाता लोअरिंग ऑफ वेपर प्रेशर, यानी कि मेरा जो वेपर प्रेशर कितना होना चाहिए था पर कितना हो चुका है, तो कितना लो हुआ है, मुझे वो वैल्यू मिल जाती। पर मैंने क्या कर दिया, अब इसके डिवाइड में हमें क्या मिल रहा है, पी नोट वन मिल रहा है। तो जब हम मेन वैल्यू से यानी लगा लो उसको डिवाइड कर चुके हैं, यहाँ वर्ड लगता है रिलेटिव, तो अब जो वर्ड आएगा यहाँ पे वो आएगा relative lowering of vapour pressure, और वो किस पे डिपेंड करती है, वो डिपेंड करती है हमारे पास जो आता है मोल फ्रैक्शन ऑफ सोल्यूट। तो जितना ज़्यादा आपके पास सोल्यूट ऐड होता जाएगा ना, उतना ही कम क्या होता जाएगा, जो वेपर प्रेशर है वो कम होता जाएगा, और उतना ही कम हमें क्या मिलेगा, रिलेटिव लोअरिंग मिलेगी किसमें, वेपर प्रेशर में। तो इस तरह से हमारे पास यहाँ पे टर्म आ जाती है relative lowering of vapour pressure, और वो हमारे पास जो सेकंड टर्म है वो आ जाती है किसके equal, mole fraction of solute के इक्वल। अब यहाँ पे जो मोल फ्रैक्शन ऑफ सोल्यूट है वो किस पे डिपेंड करेगा, ओनली जो सोल्यूट है उसकी कंसंट्रेशन पे। सोल्यूट ज़्यादा होगा तो मोल फ्रैक्शन भी ज़्यादा आएगा। तो हमारे पास कुछ एक प्रॉपर्टीज आती हैं जो सिर्फ अगर सोल्यूट पे डिपेंड करती है। अब सोल्यूट कोई भी हो, चाहे वो कोई भी सोल्यूट हो, वो उस पर डिपेंड नहीं कर रहा, सोल्यूट कितना रखा है इस पे डिपेंड कर रहा है। तो ऐसी जो हमारे पास प्रॉपर्टीज होती हैं जो अमाउंट पे डिपेंड करती हैं, जो सोल्यूट है उसके नेचर पे डिपेंड नहीं करती, उनको कोलिगेटिव प्रॉपर्टीज कहा जाता है। और जो अभी हमने relative lowering of vapour pressure पढ़ा है, ये भी क्या है, ये भी एक कोलिगेटिव प्रॉपर्टी है। तो अभी हमने यहाँ पे टोटल फोर कोलिगेटिव प्रॉपर्टीज के बारे में पढ़ेंगे। अब हमारे पास कुछ लिमिटेशंस आती हैं राउल्ट्स लॉ की। पहली तो यही आती है कि ये जो डाइल्यूट solution है ये उस पर अप्लाई किया जा सकता है। इसके अलावा जो नॉन वोलाटाइल solution सोल्यूट है तभी ये अप्लाई होगा। इसके अलावा जो हमारे पास सोल्यूट जो होते हैं वो कई बार टूट जाते हैं, जैसे कि कोई एसिड है उसका ब्रेकडाउन हो गया या फिर कोई सोल्ट है उसका ब्रेकडाउन हो गया, उस केस के अंदर यहाँ पे थोड़ी प्रॉब्लम्स आती है। आंसर जितने सोल्यूट यहाँ पे सोलवेंट टूटते हैं ना, सोल्यूट जितने पार्ट में टूटेगा उतने टाइम्स आंसर बढ़ जाता है। तो वो सब हमारा लास्ट टॉपिक है कि इस प्रॉब्लम को हम कैसे दूर करेंगे। तो अब हमने यहाँ पे ये पढ़ लिया राउल्ट्स लॉ क्या होता है। अब हमारे पास जो टॉपिक आने वाला है वो आने वाला है ideal and non ideal solutions. तो अब हमने बात करनी है इनका मीनिंग क्या है। तो आइडियल solution क्या होता है, जिनमें ये प्रॉपर्टीज हैं वो आइडियल solution है। फर्स्ट प्रॉपर्टी क्या है कि अगर मेरे पास जो सोल्यूट है मैंने उसमें सोलवेंट डाल दिया तो solution की पहली कंडीशन ही क्या थी, सोल्यूट सोलवेंट के अंदर घुल जाएगा पर उसके साथ बॉन्ड नहीं बनाएगा। अगर वहां पे सोल्यूट और सोलवेंट के बीच में या तो अट्रैक्शन हो सकती है या रिपल्शन हो सकती है या कुछ नहीं हो सकता। जब उनके बीच में किसी तरह का कुछ भी इंटरेक्शन नहीं है ना, तभी उसको क्या कहा जाता है, आइडियल सोल्यूट कहा जाता है। उस केस में क्या होता है कि उनका जो वॉल्यूम चेंज आता है ना, वो वॉल्यूम का जो चेंज आता है यानी सोल्यूट और सोलवेंट का जितना वॉल्यूम था उतना ही वॉल्यूम हमें किसका मिलता है, solution का मिलता है। और सोल्यूट और सोलवेंट की जितनी एनर्जी थी उतनी ही एनर्जी किसकी मिलती है हमें, solution की मिलती है। तो हमें यहाँ पे कोई भी चेंज नहीं मिलता किसके अंदर, एंथैल्पी में और वॉल्यूम में मिक्स करने पर। और इसके अलावा ये क्या करता है, जो आपके पास आइडियल solution होता है ना, वो क्या करता है, वो हमेशा राउल्ट्स लॉ को फॉलो करता है हर कंसंट्रेशन पे। तो ये हमारे पास कुछ कंडीशंस होती हैं किसके लिए, जो आइडियल solution है उसके लिए। और वो हमेशा क्या करेगा, एजोट्रोप्स नहीं बनाएगा। एजोट्रोप क्या होते हैं, जब दो तरह के सॉल्वेंट मिक्स होके एक चीज बना देते हैं और जब सेम टेम्परेचर के ऊपर वो बॉयल होना शुरू हो जाते हैं या कुछ भी उनकी प्रॉपर्टी एक जैसी हो जाती है, उनको एजोट्रोप्स कहा जाता है। अभी आगे देखेंगे हम। तो ये हमारे पास उसका ग्राफ आता है। इसमें हम क्या समझते हैं, यहाँ हमारे पास प्योर सोल्यूट सॉल्वेंट पड़ा है, यहाँ हमारे पास प्योर क्या पड़ा है, सोल्यूट पड़ा है।
तो इनकी कंसंट्रेशन क्या रहेगी, इनका मोल फ्रैक्शन वन वन रहेगा। ये इसका प्रेशर आ गया, ये इसका प्रेशर आ गया, और जब हमने इन दोनों को मिक्स कर दिया किसी भी कंडीशन पर, तो यहाँ पे जो प्रेशर हो रहा है ना वो एक स्ट्रेट लाइन फॉलो कर रहा है, उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे चेंज होता जा रहा है। ओके, और यहाँ इसका जो अकेला प्रेशर था वो इतना था, इसका अकेला इतना था, तो टोटल आया है उसको हम ऐसे निकालते हैं, यानी राउल्स लॉ हर जगह फॉलो हो रहा है। तो यहाँ हमने ये देख लिया कि आइडियल solution क्या होता है, पर हर solution आइडियल नहीं होता। अब हमने देखना है कि जो आइडियल नहीं होते उनको क्या कहते हैं, उनको हम कहते हैं नॉन आइडियल। आइडियल कौन कौन से हैं उनके एग्जाम्पल यहाँ दे दे रखे हैं। अब हम बात करते हैं नॉन आइडियल कौन से होते हैं। नॉन आइडियल वो होते हैं जिनमें या तो इंट्रैक्शन यानी हो जाएंगी, यानी या तो अट्रैक्शन हो जाएगी, एच बॉन्डिंग बन गई या कुछ हो गया, या एक पोलर है दूसरा कम पोलर है, उनके बीच में रिपल्शन हो जाएगी। तो ऐसे solution को हम क्या कहते हैं, इसको हम बोलते हैं नॉन आइडियल solution. इसके अंदर जो आपको वॉल्यूम है वो भी चेंज मिलेगा, क्योंकि वॉल्यूम क्या है, मान लो इंट्रैक्शन होगी तो सारे एटम्स मॉलिक्यूल्स पास पास आ चुके हैं, वॉल्यूम कम हो जाएगा। अगर रिपल्शन हो रही है थोड़ा दूर दूर हो जाएंगे, वॉल्यूम ज़्यादा हो जाएगा, यानी वॉल्यूम चेंज मिलेगा। इसके अलावा यहाँ पे क्या मिलेगा, हीट भी चेंज मिलेगी, यानी रिएक्शन या तो एक्सोथर्मिक होगी या एंडोथर्मिक होगी, और वो राउल्स लॉ को फॉलो नहीं करेगा और वो एजोट्रोप्स भी बनाएगा। ये होता है नॉन आइडियल। अब एजोट्रोपिक मिक्सचर क्या होता है, वो बाइनरी मिक्सचर होता है टू लिक्विड का, जिनकी सेम कंपोजिशन होती है लिक्विड और वेपर फेज में, और वो एक कांस्टेंट टेम्परेचर पे क्या होते हैं, बॉयल होते हैं। ओके, और ये हमेशा नॉन आइडियल solution ही बनाते हैं। तो इसके अंदर हमारे पास दो तरह के होते हैं, एक तो मिनिमम बॉइलिंग एजोट्रोप्स होते हैं, यानी जिनका बॉइलिंग पॉइंट उनसे कम हो जाता है जितना होना चाहिए था, और एक होते हैं मैक्सिमम जिनका ज़्यादा हो जाता है। तो यहाँ अगर हम बात करें जो नॉन आइडियल solution है वो दो तरह के होते हैं। एक तो होते हैं हमारे पास कौन कौन से, जिस जो पॉजिटिव डेविएशन को शो करते हैं, एक वो होते हैं जो नेगेटिव डेविएशन को शो करते हैं। अब पॉजिटिव डेविएशन क्या है, हमारे पास पहले ग्राफ कुछ ऐसा बनना चाहिए था, ये हमारे पास ग्राफ था कि ये ऐसा जो मैं रेड शो कर रहा हूँ ये वो बनना चाहिए था, पर इनके अंदर क्या हो चुका है, इनका वॉल्यूम भी ज़्यादा हो चुका है, वॉल्यूम ऑफ मिक्सिंग, इनके अंदर क्या हो चुका है, इनके अंदर इनकी हीट भी पोस्ट ये लगा लो कि ज़्यादा आ चुकी है, यानी एक कौन सा प्रोसेस है, ये एक्सोथर्म एंडोथर्मिक प्रोसेस है। ओके, और इसके अलावा यहाँ पे क्या हो चुका है कि ये जो आपके पास इंट्रैक्शन है वो पहले से कम हो चुकी है, यानी इंट्रैक्शन जो है जो वो उस पर अफेक्ट पड़ा है। इस तरह से हमारे पास यहाँ पे जो प्रेशर होगा जो इनका उन पे भी अफेक्ट पड़ेगा, वो हमें इक्वल ना मिलके ज़्यादा मिलेगा जो इनका पार्शियल प्रेशर आने वाला है। ओके, तो ये इस तरह से हमें जो एक्चुअल में इसका केस मिलेगा वहाँ हमें कुछ ये मिलेगा कि ये ऐसे इंक्रीज हो चुका है। तो ये हमारे पास क्या आ जाएगा, ये हमारे पास पॉजिटिव हो चुका है, यानी जो लाइन थी उससे ऊपर चला गया, पॉजिटिव में चला गया। तो ये होता है पॉजिटिव डेविएशन। ये है इसके एग्जाम्पल जब हमारे पास क्या आती है, पॉजिटिव डेविएशन आती है। नेक्स्ट हमारे पास क्या आता है, नेगेटिव डेविएशन। उसमें क्या हो जाता है, उसमें जो अभी हमने पढ़ा है उसका अपोजिट आ जाएगा कि वहाँ पे इंट्रैक्शन के अंदर भी अफेक्ट पड़ेगा, वहाँ पे, अ, जो मिक्सिंग है वो भी नेगेटिव हो जाएगी, जो यहाँ पर डेल्टा एच ऑफ मिक्सिंग है वो भी नेगेटिव आएगी, यहाँ पे इंटरेक्शन क्या हो जाएगी, जो पार्शियल प्रेशर है जितना आना चाहिए था उससे कम हो जाएगा। ये उसके एग्जाम्पल हो चुके हैं। और इस तरह से हमारे पास जो लाइंस यहाँ शो होनी थी उससे नीचे चला जाएगा। ये आइडियल की है, ये नॉन आइडियल की है। यहाँ हमने पढ़ लिया कि solution के टाइप कौन से होते हैं। तो अब हमारे पास जो हमारा लास्ट टॉपिक है वो आने वाला है और वो है कोलिगेटिव प्रॉपर्टीज। अब कोलिगेटिव प्रॉपर्टीज कौन सी प्रॉपर्टीज होती हैं? ये वो प्रॉपर्टीज होती हैं, ये मेनली जो प्रॉपर्टीज लगती है ये आइडियल सॉल्यूशंस पे लगती है। हम नॉन आइडियल पे लगभग प्रो-, अ, आंसर निकाल लेते हैं, तो आइडियल सॉल्यूशंस के ऊपर ये लगती है। ये प्रॉपर्टी क्या करती हैं, जो number of particles of solute है उसके ऊपर डिपेंड करेंगी, उसका जो नेचर है उस पर डिपेंड नहीं करेंगी। तो सबसे पहली प्रॉपर्टी क्या आती है, relative lowering of vapour pressure. अभी हमने पढ़ा था कि ये जो हमारे पास होता है ये इसके इक्वल आता है। ओके, ये हमारे पास सॉल्वेंट का जितना हमारे पास है प्रेशर माइनस कर देंगे किसका, solution का, डिवाइड बाय सॉल्वेंट का, किसके इक्वल आ रहा है ये, मोल फ्रैक्शन ऑफ सोल्यूट। और अगर मैं यहाँ पे एन टू की वैल्यू पुट करूँ, एन टू क्या होता है, मोल्स। मोल्स कैसे निकालते हो, number of moles, given mass by molar mass. तो हमने यहाँ पे क्या कर दिया, given mass by molar mass put कर रखा है। तो इस तरह से अगर हम इसको थोड़ा और ये लगा लो कि चेंज करें, थोड़ा इसको मॉडिफाई करें, तो हमें एक आंसर कुछ ऐसा मिल जाएगा। इसमें हमने कुछ नहीं किया, इसके अंदर जब हमने डाइल्यूट solution ले लिया है तो हम यहाँ पे सोल्यूट के जो मास है उसको हम क्या कर सकते हैं, और सोल्यूट के मास को सॉरी हम यहाँ पे इग्नोर कर सकते हैं, तब हमारे पास ये फॉर्मूला कुछ ऐसे बन जाएगा। तो ये कब आता है, जब हमारे पास डाइल्यूट solution होता है। तो यहाँ पे हमें जो फॉर्मूला मिलता है उससे हमें ये पता चलता है कि ये जो प्रॉपर्टी है ये किस पे डिपेंड करती है, ये number of moles of solute पे डिपेंड करती है, इसलिए इसको क्या कहा जाता है, कोलिगेटिव प्रॉपर्टी कहा जाता है। इसका पूरा कंसेप्ट क्या था वो अभी मैं आपको बता चुका हूँ। सेकंड जो प्रॉपर्टी आती है वो आती है एलिवेशन ऑफ बॉइलिंग पॉइंट। अब हम यहाँ बात करने वाले हैं एलिवेशन ऑफ बॉइलिंग पॉइंट की। अब हम समझते हैं इसका मीनिंग क्या है। एक कंपाउंड है, कोई लिक्विड है, उसका कोई ना कोई बॉइलिंग पॉइंट तो होगा, पर वो जब प्योर फॉर्म में है तभी उसका बॉइलिंग पॉइंट की वैल्यू फिक्स रहती है। पर अगर मैं उसके अंदर कोई सोल्यूट ऐड कर देता हूँ ना, ओके, तो सोल्यूट का कितना अमाउंट ऐड हुआ है उसके अकॉर्डिंग उसका जो बॉइलिंग पॉइंट है वो पहले से थोड़ा ज़्यादा आना शुरू हो जाता है। इसी को कहा जाता है एलिवेशन ऑफ बॉइलिंग पॉइंट। तो सबसे पहले हम यहाँ पे ये समझेंगे कि हमने एक कंटेनर ले लिया, इसमें मैंने प्योर क्या ले रखा है, सॉल्वेंट ले रखा है, वाटर ले लिया। और वाटर का बॉइलिंग पॉइंट मुझे क्या मिलेगा, 100 डिग्री सेल्सियस मिलेगा। तो सबसे पहले हमें यहाँ पे ये चेक करना है कि बॉइलिंग पॉइंट का मीनिंग क्या है। इसमें हम वैसे ये देखते हैं boiling point of solution is always higher than that of pure solvent. अब इसका रीजन देखो क्या रहता है, ये प्योर सॉल्वेंट है तो इसका बॉइलिंग पॉइंट क्या है, 100 डिग्री सेल्सियस है। अब अगर मैंने इसमें सोल्यूट ऐड कर दिया यानी solution बना दिया, तो कुछ एक मेरे पास जो बॉइलिंग जो पॉइंट्स होंगे इसके ये लगा लो कि जो मेरे पास सोल्यूट होगा वो कहाँ जाएगा, वो इसके सरफेस के ऊपर भी जाएगा। ओके, यानी कि यहाँ हर जगह जाएगा। अब बॉइलिंग पॉइंट क्या होता है, जितने भी इसके वेपर है उसका जो ये लगा लो कि प्रेशर है वो एटमॉस्फेरिक प्रेशर के इक्वल हो जाता है, तभी बॉइलिंग होनी शुरू होती है। पर अगर हम यहाँ बात करें तो उतने वेपर बाहर निकल ही नहीं रहे जितने प्योर फॉर्म में निकलने चाहिए थे, क्योंकि कुछ एक स्पेस किसने ले लिया है, यहाँ पे सोल्यूट पार्टिकल ने ले लिया है। अगर मुझे उतने ही वाटर निकालने हैं, उतने ही वाटर के वेपर निकालने हैं, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, थोड़ी हीट ज़्यादा देनी पड़ेगी। तो इस तरह से यहाँ पे क्या हो जाएगा, जो टेम्परेचर है उसका बॉइलिंग पॉइंट का वो इंक्रीज हो जाएगा। इसी को हम क्या कहते हैं, elevation in boiling point. This is because vapour pressure of solution is lower than that of pure sol pure solvent. जो solution है उसको ज़्यादा हीट करना पड़ेगा, ज़्यादा वेपर प्रेशर करने के लिए कि वो किसके इक्वल हो जाए, एटमॉस्फेरिक प्रेशर के। इसी को क्या कहा जाता है, एलिवेशन ऑफ बॉइलिंग पॉइंट। तो हम यहाँ पे क्या देखते हैं, जब आपके पास एक प्योर सॉल्वेंट था तो ये था उसका बॉइलिंग पॉइंट, ओके, और ये इसका क्या था, एटमॉस्फेरिक प्रेशर था। यानी यहाँ पे जाके क्या आना था, यहाँ पे जाके इसका बॉइलिंग पॉइंट आना था, और ये क्या आ जाता है, इसका बॉइलिंग पॉइंट हमें यहाँ मिल गया प्योर फॉर्म में। अब जब मैंने इसके अंदर सोल्यूट ऐड कर दिया तो उससे क्या हुआ कि इसका जो बॉइलिंग पॉइंट है वो पहले से, उसका जो वेपर प्रेशर है वो पहले से कम हो गया। अब वेपर प्रेशर को मुझे क्या करना है, मुझे अब हीट करना पड़ेगा, तो इसके इक्वल लाने के लिए मुझे ज़्यादा हीट करना पड़ेगा। नीचे यहाँ टेम्परेचर है, वहाँ प्रेशर है, अब मुझे यहाँ तक हीट करना पड़ेगा। इसका मतलब क्या हुआ कि अब मुझे यहाँ तक टेम्परेचर ज़्यादा देना पड़ेगा। इसको क्या करने के लिए, इसको यहाँ पर उतना ही इसको ये लगा लो वहाँ से वाटर वेपर्स बाहर निकालने के लिए, बॉईल करने के लिए। तो पहले तो ये आ रहा था जब प्योर फॉर्म में था, अब इतना आ चुका है। तो इसमें जो इंक्रीमेंट हुआ है ना, इसी को कहा जाता है एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट। जो पहले 100 था वो हाँ 101 हो गया। तो यहाँ पे एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट कितना हुआ है, 1 डिग्री हुआ है या 1 केल्विन हुआ है। तो ये होता है हमारे पास एलिवेशन ऑफ बॉइलिंग पॉइंट। अब हमें यहाँ पे ये निकालना है इसका फॉर्मूला कैसे निकलेगा। तो अभी हमने क्या देखा कि जो प्योर फॉर्म में है उसका हमें क्या मिल रहा है, जो आपके पास जब बॉइलिंग पॉइंट आया था तो उसका जो टेम्परेचर वो कम था, पर अब जो हमने सोल्यूट हमने मिक्स कर दिया, जो solution बन गया, उसका बॉइलिंग पॉइंट हमें क्या मिल रहा है, पहले से ज़्यादा मिल रहा है। तो इसमें जो इंक्रीमेंट हुआ है इसी को क्या कहा जाता है, एलिवेशन ऑफ बॉइलिंग पॉइंट। ये हमें किसके इक्वल मिलता है, जो हमें डेल्टा टी बी होता है एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट, ये प्रोपोर्शनल मिलता है हमें किसके, मोलैलिटी के। किसके मिलेगा, मोलैलिटी के। जब हम प्रोपोर्शनलिटी का साइन हटाते हैं तो डेल्टा टी बी हमें किसके इक्वल मिलता है, यहाँ एक कांस्टेंट आता है के बी। तो के बी का मतलब क्या होता है, के बी क्या है, यहाँ पे कांस्टेंट है, जिसका मतलब होता है इब्यूलियोस्कोपिक कांस्टेंट। ओके, इसको हम मोलल एलिवेशन कांस्टेंट भी कहते हैं। तो ये हमारे पास क्या आ जाता है, कांस्टेंट आ जाता है। तो इस तरह से हमें यहाँ पे कांस्टेंट मिल गया, ये किसके इक्वल है, डेल्टा टी बी के। डेल्टा टी बी क्या होता है, T B minus T B naught. तो इस तरह से ये आ जाएगा। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, जो मोलैलिटी है ना उसका पुट कर देंगे। मोलैलिटी क्या थी हमारे पास, ये थी हमारे पास mass of moles of solute divide by mass of solvent in kilogram. तो मोल्स ऑफ सोल्यूट कैसे निकालते हैं, Given mass by molar mass. तो मैंने यहाँ पे मोल्स जो आपके पास मास ऑफ सोल्यूट था ना, मोल्स ऑफ सोल्यूट थे, उसको मैंने given mass by molar mass लिख दिया। इनटू में क्या था, इनटू में मैंने क्या निकालना है यहाँ पे मास ऑफ, यानी डिवाइड में क्या करना है, mass of solvent in kilogram. तो मैंने mass of solvent in gram लिख के उसके डिवाइड में थाउजेंड कर दिया, जैसे वो ऊपर मल्टीप्लाई में चला गया। ग्राम को किलोग्राम में कन्वर्ट करेंगे, यानी किलोग्राम में तो आंसर निकालना ही है, पर आपको ग्राम में गिवन होगा, थाउजेंड से क्या करोगे, डिवाइड करोगे तो वो ऊपर चला जाएगा। तो इस तरह से हम मोलैलिटी को ये भी लिख सकते हैं। तो ये हमारे पास क्या आ चुका है, मोलैलिटी आ चुकी है, इनटू में के बी पड़ा है तो किसके इक्वल आ जाएगा, T B minus T B naught के इक्वल आ जाएगा। तो यहाँ से हम अगर चाहें तो जो आपके पास कितना मोलर मास होता है वो भी निकाल सकते हैं किसी solution का अंदर जो सोल्यूट है उसका। तो इस तरह से ये फॉर्मूले को हमें चेंज करना पड़ेगा। अब सबसे बड़ा क्वेश्चन ये आता है कि आप केबी को कैसे निकालोगे। तो केबी निकालने का ये हमारे पास फॉर्मूला होता है केबी निकालने के लिए। केबी किसकी इक्वल आता है, R M one T B square divide by thousand into में डेल्टा एच वी। यहाँ पे आर क्या है, गैस कांस्टेंट है, 8.314 इसकी वैल्यू होती है जूल के अंदर। ओके, तो एम वन क्या है हमारे पास, molar mass of solute, solvent, sorry solute जो भी है, है। और टीबी हमारे पास क्या आ जाएगा, बॉइलिंग पॉइंट जो है हमारे पास वो आ जाएगा किसका, जिसने यानी इसको बॉईल होना था। डेल्टा एच वी नोट हमारे पास क्या आ जाएगा, ये हमारे पास आ जाएगा enthalpy of fusion, okay, of solvent. तो इस तरह से एंथैल्पी ऑफ वेपराइजेशन आएगा, यहाँ पे फ्यूजन गलत लिखा हुआ है, यहाँ पे enthalpy of vaporisation of solvent आ जाएगा हमारे पास। तो इस तरह से हमें यहाँ ये पता चल गया कि हमारे पास जो सेकंड कोलिगेटिव प्रॉपर्टी थी वो क्या होती है, क्योंकि ये किस पे डिपेंड कर रही है, मास ऑफ सोल्यूट पे डिपेंड कर रही है, इसलिए जो ये होती है ये भी क्या है, कोलिगेटिव प्रॉपर्टी है। नेक्स्ट आते हैं हमारे पास डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट। अब इसमें क्या होता है, अब जब मैं, जब हमने यहाँ पे क्या किया, हमने बॉईल किया तो टेम्परेचर बढ़ गया। ओके, अब मैं वाटर का सेम केस लेके चलता हूँ। तो वाटर के केस में मुझे क्या करना है, इसको मैंने अब सॉलिड बनाना है, यानी इसको मैंने अब आइस बनाना है। तो आइस बनाते टाइम क्या हो जाएगा, इसका जो बॉइलिंग, इसका जो मेल्टिंग पॉइंट होता है या फ्रीजिंग पॉइंट है वो जीरो डिग्री सेल्सियस होता है। तो अगर मैं प्योर फॉर्म में लूंगा तो ये जीरो डिग्री सेल्सियस मिलेगा। अगर मैंने इसके अंदर कोई सोल्यूट वगैरह ऐड कर दिए तो उस केस में क्या हो जाएगा, उस केस में जो ये अगर मेल्ट होगा ना तो वो जीरो डिग्री पे मेल्ट ना हो कि इससे कम टेम्परेचर पे मेल्ट होगा। तब हमें यहाँ पे क्या मिल जाएगा, हमें यहाँ पर जो इसका, अ, ये फ्रीजिंग पॉइंट है उसमें थोड़ा डिप्रेशन मिल जाएगा, उसकी वैल्यू कम हो जाएगी। तो ये भी क्या होती है, कोलिगेटिव प्रॉपर्टी होती है। इसमें हम क्या लेके चलते हैं कि जो हमारे पास यहाँ पर ये लगा लो कि सोलवेंट था, तो ये था हमारे पास क्या था, उसका सोलवेंट था, ये उसका जो हमारे पास वेपर प्रेशर था वो था, और यहाँ जाके वो क्या कर रहा है, सॉलिड बन रहा है। जो सॉल्वेंट है वो यहाँ पे क्या कर रहा है, सॉलिड बन रहा है जब वो प्योर स्टेट में था। अब जब मैंने उसके अंदर सोल्ट को मिक्स कर दिया तो वहाँ पे सेम केस आएगा, कुछ एक प्लेसेस जो होंगे वो कौन यहाँ पे ले लेगा, वो वहाँ पे जो सोल्यूट पार्टिकल है वो ले लेगा। तो अब यहाँ पे जो solution है उसका वेपर प्रेशर क्या हो चुका है, कम हो चुका है। तो इस तरह से वो यहाँ पे आगे तक बढ़ेगा। अब मुझे यहाँ पे ये चेक करना है कि यहाँ पे क्या था, यहाँ इसका मेल्टिंग पॉइंट था। अब जो सोल, अब इसका वेपर प्रेशर कम हो चुका है, इस वजह से इसका जो मेल्टिंग पॉइंट होगा solution के अंदर वो भी क्या हो जाएगा, यहाँ पे थोड़ा सा और कम जाएगा। तो इस तरह से हमें यहाँ से इतना क्या मिल जाएगा, डिप्रेशन मिल जाएगा। यानी पहले मेल्टिंग पॉइंट प्योर फॉर्म में इतना था, अब वो कम होके हमारे पास इतना हो चुका है, और इनका जो डिफरेंस है वो हमें क्या मिलता है, depression in melt, uh, freezing point मिलता है। तो vapour pressure of solution is less than that of pure solvent as freezing point is the temperature at which vapour pressure of liquid and solid phase are equal. तो जो solution होगा उसके केस में हमें क्या करना पड़ेगा, और कम टेम्परेचर देना पड़ेगा उसको इक्वल करने के लिए। तो इस तरह से हमने यहाँ पे ये समझ लिया। सेम जैसा हमने अभी एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट में पढ़ा था, सेम वैसा हम क्या पढ़ेंगे, हम यहाँ पढ़ने वाले हैं। वैसे ही हमें डेल्टा टी एफ जो मिलेगा वो प्रोपोर्शनल टू मोलैलिटी मिलेगा। अगर हम प्रोपोर्शनलिटी का साइन हटाएंगे हमें के एफ एक कांस्टेंट मिल जाएगा। फिर यहाँ पे जो डेल्टा टी एफ है वो कितना आ जाएगा, delta T F naught minus T F के इक्वल आ जाएगा। तो इस तरह से हम इसको सोल्व करेंगे, मोलैलिटी को पुट करेंगे, ये आ जाएगा। और यहाँ से अगर हमने ये निकालना है, ये कांस्टेंट कैसे निकलता है, इस कांस्टेंट को हम क्या कहते हैं, क्रायोस्कोपिक कांस्टेंट कहते हैं। तो के एफ कैसे निकलेगा, सेम वैसे निकाल देंगे, एम वन इंटू में एम वन क्या है हमारे पास, molar mass of solvent, R हमारे पास गैस कांस्टेंट आ गया, टी एफ क्या आ जाएगा हमारे पास, जो, अ, फ्रीजिंग पॉइंट है किसका, जो भी हमने सोलवेंट लिया है, डिवाइड बाय थाउजेंड इंटू में डेल्टा एच एफ आ गया। ये क्या आ जाएगा हमारे पास, यहाँ पे एंथैल्पी ऑफ फ्यूजन आ जाएगा। तो यहाँ हमने ये समझ लिया कि ये हमारे पास कौन-कौन सा कंसेप्ट है, इसे हमें कैसे करना है, क्योंकि ये भी किसके इक्वल आ रहा है, मोलैलिटी के इक्वल, उसमें क्या होता है मास ऑफ सोल्यूट होता है, तो ये भी क्या होती है, कोलिगेटिव प्रॉपर्टी होती है। तो इसको हम कहाँ कहाँ यूज़ कर सकते हैं, एंटी फ्रीज solution बनाने के लिए, या फिर मेल्ट आइस को जब रोड पे आइस जो होती है उसको मेल्ट करने के लिए हम उस पर सोल्ट डाल देते हैं, जिससे टेम्परेचर तो वहाँ पे फिक्स रहता है, पर वहाँ पे जो आपने सोल्ट जिस साइज पे डाला है उसका टेम्परेचर पहले से कम हो जाएगा, यानी अब वो बाहर के एनवायरनमेंट का तो जितना टेम्परेचर है वो सेट नहीं हो पाएगा, तो वो क्या हो जाएगी, लिक्विड स्टेट में बन जाएगी और साइड हो जाएगी। अब हमारे पास फोर्थ जो हमारे पास प्रॉपर्टी आती है वो आती है ऑस्मोटिक प्रेशर। इसमें हमारे पास क्या होता है, इसके अंदर हम यहाँ पे ये देखते हैं कि जो ऑस्मोटिक प्रेशर क्या होता है पहले हमें वो समझना पड़ेगा। मान लो मैंने कंटेनर ले रखा है हमारे पास, इसके अंदर मैंने यहाँ पे सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन लगा दी, जो एनिमल मेम्ब्रेन से भी बन सकती है, हम आर्टिफिशियल भी बना सकते हैं। यहाँ मैंने प्योर ले लिया सोलवेंट, और यहाँ पे मैंने क्या ले लिया, यहाँ मैंने solution ले लिया। तो जहाँ पे हमारे पास प्योर सॉल्वेंट पड़ा होता है इसको हाइपरटोनिक कहा जाता है, और जहाँ solution पड़ा होता है क्योंकि वहाँ पे आपके पास सॉल्वेंट का अमाउंट कम है तो उसको क्या कहा जाता है, उसको हाई हाइपरटोनिक कहा जाता है। तो इसमें क्या होता है कि जो वाटर होता है ना, वो जो होता है ना, वो यहाँ से इसमें आना शुरू कर देता है। तो इस तरह से इस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, ऑस्मोसिस कहते हैं। अब यहाँ पे ऑस्मोटिक प्रेशर क्या है, मुझे क्या करना है, मुझे इसके ऊपर प्रेशर लगाना है। जब मैं इस पर इतना प्रेशर लगा दूं कि ये वाटर यहाँ से यहाँ आना बंद हो जाए, तब इसको क्या कहा जाता है, ऑस्मोटिक प्रेशर कहा जाता है। तो जितना प्रेशर का यहाँ अमाउंट लगता है वो किस पे डिपेंड करता है, आपके पास solution के अंदर कितना सॉल्ट डिजोल्व है, जितनी भी चीज़ यहाँ पे डिजोल्व है उसका कितना अमाउंट है, उसके अकॉर्डिंग हमें यहाँ पे प्रेशर लगाना पड़ेगा। तो जो net spontaneous flow of solvent molecules from solvent to solution, okay, तो उसको हम क्या कहते हैं, और किसके थ्रू, सेमी परमेबल मेम्ब्रेन के थ्रू, इसे हम क्या कहते हैं, ऑस्मोसिस कहते हैं। तो अब मैं यहाँ पे solution पे कितना प्रेशर लगाऊं कि मैं इसको मूवमेंट को रोक सकूं, तो उस प्रेशर को क्या कहते हैं, ऑस्मोटिक प्रेशर कहते हैं। अब ऑस्मोटिक प्रेशर है, इसको हम पाई लिखते हैं, ये किसके प्रोपोर्शनल मिलता है, सी के, यानी कंसंट्रेशन कितनी है, और किसके प्रोपोर्शनल मिलेगा, टेम्परेचर के, टेम्परेचर कितना है। तो इस तरह से हम पाई जो होता है प्रोपोर्शनल टू क्या है, C, pi proportional to T है, कंबाइन करोगे pi proportional to C and T आ गया, प्रोपोर्शनलिटी का साइन हटाएंगे, इक्वल टू हमें यहाँ पे कांस्टेंट मिलेगा। पहले एस लिखते थे, एस और आर दोनों लिख सकते हैं, ये आर वही है जो गैस कांस्टेंट की वैल्यू है, हम solution के लिए एस भी लिख सकते हैं, वैल्यू तो सेम रहती है। पाई ये हो गया, सी क्या होता है, कंसंट्रेशन, कंसंट्रेशन क्या होता है, number of mole divide by volume. तो हम इसको क्या लिख सकते हैं, pi is equal to C upon sorry N upon V R T लिख सकते हैं। वी यहाँ मल्टीप्लाई में ले जाओगे तो pi V is equal to N R T आ जाएगा। ये कुछ कुछ वैसा बन रहा है जैसा हम गैस वाले चैप्टर में हमने ये इक्वेशन पढ़ी होगी, ये वाली आइडियल गैस इक्वेशन की, P V is equal to N R T. बस हमने पी की जगह solution में पढ़ लिया तो हमने पाई वर्ड यूज कर लिया, क्योंकि यहाँ पे भी नंबर ऑफ मोल्स आ रहे हैं, तो ये भी क्या है, ये भी एक कोलिगेटिव प्रॉपर्टी है। तो इसमें मैंने आपको ये सारा बता दिया। ओके, ये भी बता दिया कि हाइपरटोनिक क्या होता है, हाइपोटोनिक क्या होता है। ओके, अब हमारे पास यहाँ पे जो लास्ट टॉपिक आने वाला है वो आने वाला है एबनॉर्मल मोलिकुलर मासेस। अब देखो इसमें क्या होता है, कोलिगेटिव प्रॉपर्टी किस पे डिपेंड कर रही है, कोलिगेटिव प्रॉपर्टी डिपेंड कर रही है आपके पास अमाउंट कितना रखा है, किसका, सोल्यूट का। अब यहाँ पे एक चीज देखो, यहाँ होगा क्या, अगर मैं यहाँ पे कोलिगेटिव प्रॉपर्टी की बात करूं और मैंने यहाँ पे NaCl की बात कर ली, पहले हमने क्या किया, NaCl को मैंने वन मोल ले लिया, NaCl का कितना ले लिया, वन मोल ले लिया, इसको मैंने वाटर में डिसॉल्व कर लिया, इस पे मैंने कोई ना कोई कोलिगेटिव प्रॉपर्टी लगा दी। अब वो प्रॉपर्टी लगाने से हमें क्या मिला, हमें यहाँ पे उसका कुछ ना कुछ आंसर मिलना चाहिए था, जो कि अभी हमने फॉर्मूला लगा के कैलकुलेट भी किए है। पर एक्चुअल में जब हमने यहाँ पे सोल्ट लेने स्टार्ट किए उस केस में हमें आंसर अलग मिला। मैं यहाँ पे दो चीज़ें लेके चल रहा हूँ, एक मोल NaCl और वन मोल मैं यहाँ पे ग्लूकोज लेके चल रहा हूँ C six S twelve O six. तो जब मैंने इसके ऊपर कोई कोलिगेटिव प्रॉपर्टी लगाई, मान लो वाटर में मैंने वन मोल डाल के डिसॉल्व किया, मैंने उसका बॉइलिंग पॉइंट चेक किया, कुछ भी किया, तो उसके केस में तो मुझे आंसर सेम मिल रहा था। इसके केस में मुझे आंसर कितना मिला, टू टाइम्स मिला। जब मैंने यहाँ पे क्या किया, मैंने यहाँ पे A L C L three को चूज किया, इसके केस में मुझे आंसर फोर टाइम्स मिला। जब मैंने यहाँ पे क्या किया, यहाँ पे वन मोल है ये, वन मोल मैंने M G C L two को यूज़ किया, इसके केस में मुझे आंसर थ्री टाइम्स मिला। तो हमें यहाँ पे समझ नहीं आया कि भाई किसी के केस में तो सेम आंसर मिल रहा है, किसी के केस में डबल ट्रिपल आंसर क्यों मिल रहा है। तो जब हमने देखा ना, हमने ये देखा कि जो ग्लूकोज है वो कभी भी डिसोल्व, ये लगा लो डिसोसिएट नहीं होता, यानी वो जैसा है वैसा रहता है। तो वो अगर हमने वन मोल डाला था तो वो वन मोल ही पड़ा था, इस वजह से हमें आंसर उतना मिला। पर जब हमने एन ए सी एल डाला तो N A C L one mole तो एन प्लस बनाता है, one mole C L minus बनाता है। तो एक्चुअल में जब solution हमने मिक्स किया तो वहाँ पे टू मोल यहाँ पे चीज हो चुकी है, तो उसके अकॉर्डिंग आंसर भी क्या हुआ, डबल आया। जब हमने A L C L three डाला तब उस केस में वन मोलिक्यूल तो ए एल थ्री पॉजिटिव का बना और थ्री मोलिक्यूल सी एल माइनस के बने, हमें यहाँ पे टोटल फोर मोल मिल चुके हैं, आंसर फोर टाइम्स आया। Same goes for M G C L two, यहाँ पे एम जी वन मोल बना और सी एल जो थे वो टू मोल बने, तो हमें यहाँ पे थ्री टाइम्स आंसर मिला। तो इस तरह से हमारे पास जो कंसेप्ट आता है वो यही आता है नॉर्मल मोलिकुलर मासेस के केस में कि इस केस में हमें यहाँ पे क्या मिलता है, जितना ज़्यादा हमें यहाँ पे मोलिकुलर मास मिलेगा उतनी ही हमें कोलिगेटिव प्रॉपर्टी कम मिलेगी। और इसके केस में हम ये देखते हैं कि जो ऑब्जर्व्ड कोलिगेटिव प्रॉपर्टी है उसको हम डिवाइड कर देते हैं कैलकुलेटेड कोलिगेटिव प्रॉपर्टी से कि हमने आंसर कितना निकाला, वहाँ से हमें एक कांस्टेंट मिलता है, हमें एक वैल्यू मिलती है जिसको हम वेंटो फैक्टर कहते हैं, उसको आई कहा जाता है। तो इस तरह से ये जो कंसेप्ट था हमें यहाँ पे वो मिला। यहाँ हम वैसे एसोसिएशन डिसोसिएशन की भी बात करेंगे तो उसमें क्या हुआ, मान लो मेरे पास यहाँ पर ये तो डिसोसिएट हो गया था, पर किसी केस के अंदर हमें क्या मिला कि जैसे कि मेरे पास कोई एक ऐसी भी थिंग्स होती हैं, जैसे कि मैं यहाँ पे बेंजोइक एसिड की बात करता हूँ, जैसे ही मैंने उसको बेंजीन में डाल के चेक किया ना तो वो एसोसिएट होकर ना डाइमर बना लेता है। तो उसके केस में क्या हुआ, दो मॉलिक्यूल मिलके एक सिंगल मॉलिक्यूल बन चुकी हैं, तो वहाँ पे हमें आंसर हाफ भी मिला। तो इस तरह से यहाँ पे एसोसिएशन या डिसोसिएशन की वजह से, डिसोसिएशन क्या होता है, किसी चीज़ का एक से ज़्यादा पार्ट में डिवाइड हो जाना, तब तो हमें कोलिगेटिव प्रॉपर्टी बहुत ज़्यादा मिली। और एसोसिएशन क्या होता है, किसी थिंग्स का आपस में मिलकर ये लगा लो मिक्सअप हो जाना, जैसे कि डाइमर ट्राइमर बना देना, जैसे कि आपके पास वो है, ये जो बेंजोइक एसिड है वो दो मॉलिक्यूल मिलकर एक बना देती हैं, तब हमें क्या मिला, एसोसिएशन मिला। उस केस में हमें कोलिगेटिव प्रॉपर्टी क्या मिली, कम मिली। तो इस तरह से हमें यहाँ पर आंसर में भी क्या मिला, थोड़ा चेंज मिला। तो यहाँ पे हमने एक फैक्टर निकाला वो ये निकाला कि इनका रेशियो लेके देखते हैं कि जब ये डाइमर बना रहे हैं या नहीं बना रहे, इन दोनों का रेशियो लेके देखते हैं वैल्यू क्या आती है। तो ये जो हमारे पास जितने टाइम्स मिलाना यही वैल्यू आ रही थी, यानी अब हमें क्या करना है, अगर हमें प्रॉपर आंसर पता है उसको इस वैल्यू से मल्टीप्लाई कर दें तो हमारा सही आंसर क्या आ जाएगा। बस इस तरह से हमारे पास एक इक्वेशन आ जाती है वेंट हॉफ इक्वेशन। उसमें हमने कुछ नहीं करना होता, जितने भी हमारे पास यहाँ पर प्रॉपर्टीज आ रही हैं उसमें इससे मल्टीप्लाई कर देंगे। यहाँ हमने यहाँ मल्टीप्लाई कर दिया आई से, देख सकते हो, यहाँ हमने यहाँ मल्टीप्लाई कर दिया। इसी तरह से हमने इसमें भी यहाँ आई से और यहाँ पे आई से मल्टीप्लाई कर दिया आंसर को सही निकालने के लिए। ओके, अगर आई की वैल्यू ग्रेटर है वन से, इसका मतलब क्या है कि एक से ज़्यादा चीज़ में इसका डिवाइडेशन हुआ है, यानी वहाँ पे डिसोसिएशन हुआ है। ओके, और अगर इसकी वैल्यू कम आ रही थी हमारे पास तो हमने क्या कहा कि एसोसिएशन हुआ है, और आई की वैल्यू वन आ रही थी इसका मतलब क्या हुआ कि कुछ भी नहीं हुआ। तो इस तरह से हमने यहाँ पे क्या निकाल लिया था, हमने यहाँ पे ये पता कर लिया कि आई की वैल्यू से हमारी कोलिगेटिव प्रॉपर्टी कितनी ज़्यादा कितनी कम आएगी। अब हमारे पास इसमें एक चीज़ और आ जाती है, वो ये आ जाती है कि हम एसोसिएशन और डिसोसिएशन को कैसे निकालते हैं। तो ये हमारे पास लास्ट के टॉपिक है। एसो डिसोसिएशन में क्या होता है, इसमें हमारे पास एक वर्ड आता है डिग्री ऑफ डिसोसिएशन। वो हम कैसे निकालते हैं, नंबर ऑफ मोल्स जितने ब्रेक हुए हैं डिवाइड में टोटल मोल्स कितने लिए थे, वो क्या आता है डिग्री ऑफ डिसोसिएशन। स्टार्टिंग में मैंने यहाँ पे इतने मोल ले रखे थे और वो यानी एक ही मॉलिक्यूल था, वो डिसोसिएट होके इतने में चेंज हो चुका है। इनिशियली तो मैंने वन मोल लिया था और ये तो बना भी नहीं था, जब डिसोसिएशन हुआ तो ये अल्फा बन चुका है। ओके, अल्फा मोल डिसोसिएट हुआ है, यहाँ पे एन अल्फा एक्स्ट्रा बन चुकी है, तो इक्विलिब्रियम पे क्या आ गया, ये वन माइनस अल्फा रह गया, ये एन अल्फा बना। तो टोटल मोल कितने हुए, इन दोनों को ऐड कर दोगे, वन प्लस अल्फा इंटू में एन माइनस वन आ जाएगा। तो अब हमने क्या निकालना है, आई कैसे निकालोगे, आई हम कैसे निकालेंगे, स्टार्टिंग में जितने मास लिया था इनिशियली इतना था, बाद में कितना आ गया, इतना आ गया। तो अभी हमने आई का फॉर्मूला देखा था जो हमारे पास बाद में वैल्यू आई है डिवाइड में कैलकुलेटेड वैल्यू, तो ये हमने यहाँ पे ये कर दिया तो हमें यहाँ से आई की वैल्यू मिल गई। यहाँ से हम अल्फा निकाल सकते हैं, अल्फा हमें ये आ जाएगा, यानी अगर हमें वेंट ऑफ फैक्टर पता हो तो हमें पता चल जाएगा कि डिग्री ऑफ डिसोसिएशन क्या होता है। तो इस तरह से हम डिग्री ऑफ डिसोसिएशन निकाल सकते हैं। सेम इसी तरह से एसोसिएशन का कंसेप्ट आ जाएगा। यहाँ पे एन नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स हैं, वो मिलकर उन्होंने क्या कर दिया, एसोसिएशन करके, जैसे टू मोल हमने बेंजोइक एसिड लिए थे, उन्होंने एसोसिएट करके वन मोल बना दिए। ओके, तो स्टार्टिंग में हमने इक्वली जो लिए थे उसको मैं भी साइड कर रहा हूँ। इक्विलिब्रियम में हमने जो हुआ ये हुआ कि वन माइनस अल्फा जो था, अल्फा टूट चुकी है वन में से, और वहाँ पे अल्फा अपॉन एन मोल बन चुकी है। तो टोटल कितने हैं, इन दोनों को ऐड कर दो, वन माइनस अल्फा प्लस में अल्फा अपॉन एन आ जाएगा। ये किसके इक्वल आ जाएगा, ये आई के इक्वल आ जाएगा। फिर हम यहाँ पे क्या करेंगे, इसको सोल्व करके यहाँ पे भी अल्फा की वैल्यू को निकाल सकते हैं। तो यहाँ पे हमने क्या कर लिया, जो हमारा चैप्टर था वो हमने कंप्लीट कर दिया। इसमें हमने क्या क्या पढ़ा, इसके अंदर हमने सबसे पहले पढ़ा था कि जो हमारे पास सोल्यूट क्या होता है, सॉल्वेंट क्या होता है, solution क्या होता है, कितने टाइप के हमारे पास यहाँ पे solution होते हैं। और फिर हमने इसके अंदर यहाँ पे ये पढ़ा था कि जो हमारे पास टर्म्स आती हैं वो कौन-कौन सी आएंगी, सोल्यूबिलिटी क्या होती है, इन सब के बारे में पढ़ लिया हमने यहाँ पे। और फिर इसके अलावा हमने यहाँ पे जो कोलिगेटिव प्रॉपर्टीज थी वो पढ़ लिया, और जो वेंट हॉफ इक्वेशन था वो मैंने शॉर्ट में जितना बताना था आपको वो बता दिया। तो यहाँ पे जो हमारा चैप्टर है वो हमारा वन शॉट के अकॉर्डिंग कंप्लीट हो चुका है और आज का जो लेक्चर है हम यहीं तक लेके चलेंगे। अब जो नेक्स्ट लेक्चर जो होंगे वो आप हमारी ऐप पर देख सकते हो, और जिस ऐप का नाम है great geniuses ऐप, जो आपको प्ले स्टोर पे मिल जाएगी, आप वहां से जाकर डाउनलोड कर सकते हो और आपको वहां पे सारे के सारे चैप्टर्स आपको मिल जाएंगे और उसका जो लिंक होगा वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। तो मिलते हैं हमारे एक नए चैप्टर के साथ एक नई क्लास में। आज की क्लास के लिए इतना ही। Thank you.